तो नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट हम करने जा रहे हैं, ये है Chamba. डिस्ट्रिक्ट ऑफ हिमाचल में से जो टॉपिक है हम लोग कर रहे हैं, तो Chamba हम पढ़ेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि जो Chamba है उसका गठन 15 अप्रैल 1948 को किया गया था। 15 अप्रैल 1948 को। जिला मुख्यालय इसका Chamba है। जनसंख्या घनत्व 80 है दो हज़ार इक्कीस सॉरी ग्यारह के जो आंकड़े हैं उसके अनुसार। साक्षरता दर है 72.17 परसेंट। क्षेत्रफल है six five two eight, six five two eight वर्ग kilometre, six five two eight square kilometre क्षेत्रफल है। लिंग अनुपात है nine eighty six, nine eighty six लिंग अनुपात है। और दशकीय वृद्धि दर कितना है? Twelve point six three percent, twelve point six three percent है दशकीय वृद्धि दर। आगे देखते हैं, अगर हम Chamba की भौगोलिक स्थिति देखें तो इसमें Chamba के उत्तर एवं पश्चिम में जम्मू कश्मीर है, पूर्व में लाहौल स्पीति है, दक्षिण में कांगड़ा जिले की सीमाएँ लगती हैं। दक्षिण में कौन सा है? कांगड़ा जिला है। और Chamba के उत्तर एवं पश्चिम में जम्मू कश्मीर है, पूर्व में लाहौल स्पीति है। अब आते हैं कि Chamba में जो पर्वत श्रृंखलाएं हैं इम्पोर्टेंट है, जैसे हाथीधार Chamba में स्थित है, हाथीधार Chamba में स्थित है। हाथीधार कहाँ स्थित है? Chamba में स्थित है। यह कम ऊंचाई वाले शिवालिक पर्वत है। हाथीधार और धौलाधार के बीच भटियात तहसील स्थित है। तो ये क्वेश्चन भी यहाँ से बन सकता है कि हाथीधार और धौलाधार के बीच में कौन सी तहसील स्थित है? भटियात। हाथीधार और धौलाधार जो पर्वत श्रृंखलाएं हैं इनके बीच में भटियात तहसील स्थित है, ठीक है। और इसके अलावा जो पांगी श्रृंखला पीर पंजाल को कहा जाता है, पांगी श्रृंखला पीर पंजाल को कहा जाता है। यह पीर पंजाल श्रृंखला बड़ा भंगाल से Chamba में प्रवेश कर Chamba को दो भागों में बांटती है। यह पीर पंजाल जो श्रृंखला है ये क्या करती है? बड़ा भंगाल से निकलती है और Chamba में प्रवेश करती है। बड़ा भंगाल से मतलब Chamba में प्रवेश करती है और साथ ही Chamba को दो भागों में बांटती है। Chamba में कहाँ से प्रवेश करती है? बड़ा बंगाल से, और Chamba को दो भागों में बांटती है। दगानी धार Chamba और भद्रवाह जम्मू कश्मीर के बीच में सीमा बनाती है। जो दगानी धार है वो किसकी सीमा बनाती है? Chamba और जम्मू कश्मीर के बीच में सीमा बनाती है। Chamba और जम्मू कश्मीर के बीच में सीमा कौन बनाती है? दगानी धार, ठीक है। Chamba और जम्मू कश्मीर की सीमा बनाते हैं दगानी धार। फिर दर्रे देख लेते हैं। तो Chamba में जो दर्रे हैं वो है जालसू, साच, कुगती, पोंडरी, बसोदन। ये Chamba जिले के प्रसिद्ध दर्रे हैं। कौन कौन से? जालसू, साच, कुगती, पोंडरी, बसोदन Chamba जिले के प्रसिद्ध दर्रे हैं। जालसू, साच, कुगती, पोंडरी, बसोदन। तो ये इंपॉर्टेंट नाम है। जैसे जालसू दर्रा कहाँ स्थित है, डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाएगा। तो ये Chamba में है, जालसू, साच, कुगती, पोंडरी और बसोदन। इसके बाद हम नदियों की बात करें तो Chamba जो है वो वहाँ पर चिनाब नदी, चंद्रभागा नदी भी जिसे कहा जाता है, चिनाब को चंद्रभागा नदी थिरोट से चंबा में प्रवेश करती है। तो जो चिनाब या चंद्रभागा नदी है कहाँ से चंबा में प्रवेश करती है? थिरोट से। थिरोट से चंबा में प्रवेश करती है और संसारी नाले से चंबा से निकलकर जम्मू कश्मीर में चली जाती है। ठीक है, तो चिनाब नदी किस स्थान से चंबा में प्रवेश करती है? थिरोट से। चिनाब नदी चंबा में किस स्थान से प्रवेश करती है? थिरोट से। और कहाँ से ये हिमाचल या चंबा को छोड़कर जम्मू कश्मीर में चली जाती है? संसारी नाले से। संसारी नाले से, संसारी नाला जो है वहाँ से ये चंबा को छोड़कर जम्मू कश्मीर में प्रवेश करती है। उदयपुर में मियार खड्ड है, साच में सैचू नाला, ये चिनाब से मिलता है। उदयपुर में मियार खड्ड, उदयपुर जो जगह है वहाँ पर चिनाब में कौन सा खड्ड मिलता है? मियार खड्ड। और साच में सैचू नाला चिनाब में मिलता है। उदयपुर में मियार खड्ड और साच में सैचू नाला चिनाब में मिलता है। रावी नदी बड़ा भंगाल से निकलती है। रावी नदी कहाँ से निकलती है? बड़ा भंगाल से निकलती है। रावी नदी बड़ा भंगाल से निकलती है। बुढ़िल और तुंडा रावी की सहायक नदियाँ हैं। तो बुढ़िल और तुंडा किसकी सहायक नदियाँ हैं? रावी की। बुढ़िल और तुंडा रावी की सहायक नदियाँ हैं। बुढ़िल और तुंडा रावी की सहायक नदियाँ हैं। साल नदी चंबा के पास रावी में मिलती है। साल नदी भी चंबा के पास रावी में मिलती है, मतलब साल भी रावी की सहायक नदी है। बुढ़िल, तुंडा और साल ये सारी किसकी? रावी की सहायक नदियाँ हैं। सिउल रावी की सबसे बड़ी सहायक नदी है। सिउल भी रावी की सहायक नदी है और सबसे बड़ी सहायक नदी है। और ये रावी नदी खैरी से चंबा छोड़कर अन्य राज्य जम्मू कश्मीर में प्रवेश करती है। तो जो रावी नदी है वो खैरी स्थान से चंबा को छोड़कर अन्य राज्य जम्मू कश्मीर में प्रवेश करती है। इस तरह से जो चंबा है उसमें मेनली दो नदियाँ बहती है, एक चिनाब और एक रावी। तो चिनाब के बारे में हमने पढ़ा कि वो थिरोट से चंबा में प्रवेश करती है और संसारी नाले से चंबा से निकलकर या चंबा को छोड़कर जम्मू कश्मीर में चली जाती है। और उदयपुर में जो है उसमें मियारखड़ मिलता है, चिनाब नदी में उदयपुर में मियारखड़ मिल जाता है और सात जगह पर सैचू नाला चिनाब में मिल जाता है। अगर हम रावी नदी की बात करें तो रावी नदी बड़ा बंगाल से निकलती है और इसकी सहायक नदियों के कौन कौन से नाम दिए गए हैं? बुढ़िल, तुंडा, साल, सिउल, ये सारे के सारी रावी की सहायक नदियाँ बुढ़िल, तुंडा, साल और सिउल। और इनमें से जो सिउल है वो रावी की सबसे बड़ी सहायक नदी है। खैरी से जो रावी नदी है वो चंबा को छोड़कर कहाँ चल जाती है? जम्मू कश्मीर में। घाटियों की बात करें हम लोग तो रावी घाटी, चिनाब घाटी या चंद्रभागा घाटी चंबा में स्थित है। एक है रावी घाटी, चिनाब घाटी या फिर चंद्रभागा घाटी, ये चंबा में स्थित है। भटियात और सिहुता चंबा की सबसे उपजाऊ घाटियां हैं। इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि भटियात और जो सिहुता है ये चंबा की सबसे उपजाऊ घाटियाँ हैं। भटियात और सिहुता चंबा की सबसे उपजाऊ घाटियाँ हैं। तो चंबा में इस प्रकार कौन कौन सी घाटियाँ दी गई है? रावी घाटी, चिनाब घाटी, भटियात और सिहुता। सिहुता इनमें सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि बाकी तो आप आइडिया लगा लोगे कि रावी घाटी या फिर चिनाब घाटी, ये चिनाब और रावी यहाँ पर बहती है तो रावी और चिनाब घाटी ऑब्वियसली यहीं पर होगी। लेकिन जो यहाँ पर भटियात भी आपको तहसील से पता चल जाएगा कि भटियात तहसील चंबा में है, लेकिन सिहुता आपको ध्यान रखना होगा। सिहुता जो है ये और भटियात चंबा की सबसे उपजाऊ घाटियों में से एक है। तो सिहुता घाटी पूछा जा सकता है कहाँ पर स्थित है, चंबा में। झीलें देखो कौन कौन सी है यहाँ पर, मणिमहेश, गड़ासरू, खजियार, महाकाली और लामा। चंबा की प्रसिद्ध झीलें हैं मणिमहेश, गड़ासरू, खजियार, महाकाली और लामा। मणिमहेश, गड़ासरू, खजियार, महाकाली और लामा, ये चंबा की प्रसिद्ध झीलें हैं। मणिमहेश, गड़ासरू, खजियार, महाकाली और लामा। मणिमहेश, गड़ासरू, खजियार, महाकाली और लामा। अब हम आते हैं चंबा के इतिहास की ओर। तो अगर हम देखें कि ऐतिहासिक स्रोत एवं इतिहास चंबा के क्या ऐतिहासिक स्रोत कौन से हैं और चंबा के इतिहास की अगर हम जानकारी कहाँ से मिलती है, तो चंबा के राजाओं के बारे में विवरण हमें कल्हण द्वारा रचित राजतरंगिणी से मिलता है। क्योंकि जो चंबा है और जम्मू कश्मीर जो है वो आसपास की टेरिटरीज हैं, तो इसलिए जो राजतरंगिणी है वैसे इसमें जम्मू कश्मीर का इतिहास दिया गया है, कश्मीर का इतिहास। तो जो ये राजतरंगिणी है इस कल्हण की, इसमें हमको चंबा का डिस्क्रिप्शन भी मिलता है, चंबा के राजाओं का, कि इनके साथ जैसे इनके युद्ध होते रहे, इस कारण भी। उपलब्ध जो रिकॉर्ड है उसमें पत्थर लेख, शिला लेख और ताम्रपत्र लेख प्रमुख हैं। जो हमारे पास चंबा के इतिहास के रिकॉर्ड हैं उसमें पत्थर लेख, शिला लेख, ताम्रपत्र लेख प्रमुख हैं। पत्थर लेख तो गुप्त काल के बाद सातवीं शताब्दी के समय के हैं। जो पत्थर लेख हैं वो कब के हम कह सकते हैं, सातवीं शताब्दी के बाद के, गुप्त काल के बाद सातवीं शताब्दी के समय के हैं। बोला गया कि पत्थर लेख कब के हैं, गुप्त काल के बाद सातवीं शताब्दी के समय के हैं। इसके अलावा शाही वंशावलियाँ जो भी इतिहास पर प्रकाश डालती हैं, जो शाही वंशावलियाँ चंबा के राजाओं के द्वारा वहाँ पर बनाई जाती थी, वो भी चंबा के इतिहास पर प्रकाश डालती है। और अगर पूछा जाए कि चंबा के में जो पत्थर लेख मिले हैं वो किस काल के हैं, वो सातवीं शताब्दी के हैं, मतलब गुप्त काल के बाद के हैं, गुप्त काल के बाद के सातवीं शताब्दी के समय के हैं। यहाँ से इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि पत्थर लेख गुप्त काल के बाद सातवीं शताब्दी के समय के हैं। चंबा क्षेत्र में जो कौन कौन रहे हैं यहाँ पर, चंबा क्षेत्र में भद्रसाल, योद्धे, औदुम्बर और किरातों ने अपने प्राचीन गणतंत्रीय कबीले स्थापित किए थे। तो किस किस ने अपने कबीले यहाँ पर स्थापित किए थे, गणतंत्र जो गणतंत्रीय कबीले थे, तो भद्रसाल, योद्धे, औदुम्बर और किरातों का नहीं। इस तरह से क्वेश्चन बन सकता है कि चंबा से इनमें से किसका संबंध नहीं है, तो अब उसमें भद्रसाल, योद्धे, औदुम्बर अगर ये ऑप्शन है तो इसका मतलब कि इनका संबंध तो चंबा से था।
तो इनके अलावा जो भी ऑप्शन आएगा उनका संबंध में भी Chamba से ना हो। तो जो भद्रसाल, योद्धे, औदुम्बर और किरात को आपको ध्यान रखना है कि ये Chamba से संबंधित थे। भद्रसाल, योद्धे, औदुम्बर और किरात। भद्रसाल, योद्धे, औदुम्बर और किरात, इन्होंने प्राचीन टाइम में क्या किया था? गणतंत्रीय कबीले स्थापित किए थे। Chamba क्षेत्र में भद्रसाल, योद्धे, औदुम्बर और किरातों ने अपने प्राचीन गणतंत्रीय कबीले स्थापित किए थे। इंडो ग्रीक और शक कुषाणों ने इन कबीलों को अपने नियंत्रण में कर उनकी शक्ति को क्षीण कर दिया था। किसने? इंडो ग्रीक ने और शक कुषाणों ने। ये भी इंपॉर्टेंट है कि जो गणतंत्रीय कबीले योद्धे, औदुम्बर, भद्रसाल व किरातों द्वारा बनाए गए थे, स्थापित किए गए थे, उनकी शक्ति को किसने क्षीण किया? तो यहाँ पर नाम आता है कि इंडो ग्रीक, इंडो ग्रीक और शक कुषाणों ने। ये तीन लोग हैं कि जो इंडो ग्रीक थे, शक थे और कुषाण थे, इन्होंने इन कबीलों पर अपने नियंत्रण स्थापित किया और इनकी शक्ति को क्षीण कर दिया। इंडो ग्रीक ने भी इनकी शक्ति को कम किया है, शकों ने और कुषाणों ने। किनकी शक्ति को? भद्रसाल, योद्धे और औदुम्बर और किरात। इन्होंने अपने गणतंत्रीय कबीले स्थापित किए थे, भद्रसाल, योद्धे, औदुम्बर और किरातों ने। और इनके ऊपर नियंत्रण किसने किया है? जो इंडो ग्रीक हैं उन्होंने। फिर उसके बाद किरातों ने और शकों ने, इन्होंने इनके ऊपर नियंत्रण, सॉरी, शकों और कुषाणों ने, शकों और कुषाणों ने इनके ऊपर नियंत्रण स्थापित किया है। किरातों ने तो खुद कबीले स्थापित किए थे ना, तो इनके ऊपर शक, कुषाण और इंडो ग्रीकों ने जो है कब्जा किया था, इनकी शक्ति को कम कर दिया था। इन क्षेत्रों के बाद में जो ये क्षेत्र थे इनको बाद में क्या अब ठकुराई और राहुन के नाम से जाना जाने लगा। देखो इन्हें अब ठकुराई और राहुन के नाम से जाना जाने लगा। जो ये क्षेत्र थे उनको अब ठकुराई और राहुन के नाम से जाना जाने लगा और इसके शासक ठाकुर व राजा कहलाए। तो इनके जो शासक होते थे वो ठाकुर ठाकुर और राजा कहलाए। इनके शासक क्या कहलाए? ठाकुर और राजा। रावी घाटी के ऊपर के जो क्षेत्रों को राणाओं से मेरुवर्मन ने जीत लिया। तो जो मेरुवर्मन हुआ है, जिसको Chamba का संस्थापक भी बोला जाता है, अभी हम पढ़ेंगे, उसने क्या किया था, जो रावी घाटी से ऊपर के क्षेत्र थे, रावी घाटी से ऊपर क्षेत्र जो थे उनको राणाओं से मेरुवर्मन ने जीत लिया था। ठीक है, और जो ये पॉइंट है ये इम्पोर्टेंट है, इस कहा गया कि इसका वर्णन अशाद आस्था नामक एक जागीरदार के साक्ष्यों से मिलता है जो मेरुवर्मन के अधीन था। तो मेरुवर्मन के अधीन एक जमींदार था या जागीरदार था जिसका नाम था अशाद या फिर आस्था, इस, इस नाम से। तो उसने इस बात का वर्णन किया है कि रावी घाटी के ऊपरी क्षेत्रों को के जो राणा थे उनको मेरुवर्मन ने जीत लिया था। रावी घाटी के ऊपरी क्षेत्रों को राणाओं से मेरुवर्मन ने जीत लिया था। इस बात का वर्णन अशाद या आस्था नामक एक जागीरदार के साक्ष्यों से मिलता है जो मेरुवर्मन के अधीन था। नेक्स्ट है, रावी घाटी के निचले क्षेत्र भी, अभी हमने पढ़ा कि रावी घाटी से ऊपर के क्षेत्र और जो रावी घाटी के नीचे के क्षेत्र थे, उससे निचले क्षेत्र थे, वो दसवीं एवं ग्यारहवीं शताब्दी के दौरान चंबा राज्य के अधीन आ गए। और बाद में क्या होता है कि जो रावी घाटी से निचले क्षेत्र हैं वो भी दसवीं और ग्यारहवीं शताब्दी के दौरान चंबा राज्य के अधीन आ गए। तो यहाँ से भी इम्पोर्टेंट है कि रावी घाटी से जो निचले क्षेत्र थे वो किस शताब्दी के आसपास चंबा राज्य के अधीन आ गए थे? दसवीं और ग्यारहवीं शताब्दी के आसपास। दसवीं और ग्यारहवीं शताब्दी के आसपास जो रावी घाटी से निचले क्षेत्र हैं वो चंबा राज्य के अधीन आ गए थे। कब? दसवीं और ग्यारहवीं शताब्दी के आसपास। पद्दर क्षेत्र राणाओं पर चतर सिंह ने अपना अधिकार जमा लिया था। जो पद्दर क्षेत्र के राणाओं पर चतर सिंह ने अपना अधिकार जमा लिया था, ये बाद में चंबा का राजा बनेगा चतर सिंह, तो इसने अपना अधिकार कहाँ पर जमाया था? पद्दर क्षेत्र के राणाओं पर। पद्दर क्षेत्र के राणाओं पर चतर सिंह ने अपना अधिकार जमा लिया था। तो इंपॉर्टेंट है कि पद्दर क्षेत्र के राणाओं पर चंबा के किस राजा ने अपना अधिकार जमाया था? तो चतर सिंह ने। पद्दर क्षेत्र के राणाओं पर चंबा के राजा चतर सिंह ने अपना अधिकार जमा लिया था। अंतिम ताम्रपत्र लेख, जो अंतिम ताम्रपत्र लेख है जिसमें राणाओं का वर्णन मिलता है, वो राजा अशाटा वर्मन के काल में जारी की गई थी। तो जो ऐसा अंतिम ताम्रपत्र लेख है जिनमें राणाओं का वर्णन मिलता है, वो राजा अशाटा वर्मन के काल में जारी की गई थी। तो ऐसा ताम्रपत्र लेख जो अंतिम था जिसमें राणाओं का वर्णन मिलता है, वह राजा अशाटा वर्मन के काल में जारी किया गया था। तो यहाँ से आ सकता है कि अंतिम ताम्रपत्र लेख जिसमें राणाओं का वर्णन मिलता है वो किस राजा के काल में जारी किया गया था? अशाटा वर्मन के काल में। तो अंतिम ताम्रपत्र लेख जिसमें राणाओं का वर्णन मिलता है, इंपॉर्टेंट है कि राणाओं का वर्णन मिलता है, वो राजा अशाटा वर्मन के काल में जारी किया गया था। राजा अशाटा वर्मन के काल में जारी किया गया था। इसके अलावा जो ह्यूनसांग है वो भी चंबा, मतलब उसके अनुसार ह्यूनसांग के अनुसार चंबा, मंडी और जो सुकेत क्षेत्र है ये जालंधर राज्य के अंतर्गत आते थे। ठीक है, सिक्स थर्टी फाइव के आसपास। अगर हम सिक्स थर्टी फाइव ईस्वी के आसपास की बात करें, जब ह्यूनसांग यहाँ पर भ्रमण कर रहा था उस समय बोला गया कि जो चंबा, मंडी और सुकेत क्षेत्र है ये जालंधर राज्य के अंतर्गत आते थे। ह्यूनसांग के अनुसार चंबा, मंडी और सुकेत क्षेत्र 635 के आसपास जालंधर राज्य के अंतर्गत आते थे। आगे देखते हैं हम कि चंबा रियासत की स्थापना किस प्रकार हुई है, किसने की है। तो जो चंबा रियासत की स्थापना 550 ईस्वी में अयोध्या से आए सूर्यवंशी राजा मारू ने की थी। मारू ने जो भरमौर ब्रह्मपुर को अपनी राजधानी बनाया। तो जो ये राजा है मारू, ये अलग है। बाद में हम देखो मेरुवर्मन भी पढ़ेंगे, ये डिफरेंट राजा है, इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। तो जो राजा मारू है उसने 550 ईस्वी में अयोध्या से आया था ये सूर्यवंशी राजा मारू, उन्होंने 550 ईस्वी में Chamba रियासत की स्थापना की थी। Chamba रियासत की स्थापना कब की गई थी? 550 ईस्वी में। Chamba रियासत की स्थापना 550 ईस्वी में अयोध्या से आए सूर्यवंशी राजा मारू ने की थी। मारू ने भरमौर जो ब्रह्मपुर को अपनी राजधानी बनाया था। तो मारू ने अपनी राजधानी किसको बनाया था? भरमौर ब्रह्मपुर को। तो देखिए अभी इन्होंने वर्मन की जो उपनाम है इसको यूज़ करना स्टार्ट नहीं किया, इसलिए खाली इसका नाम मारू कहा जा रहा है। नेक्स्ट जो राजा होगा वो है आदित्य वर्मन। तो आदित्य वर्मन के टाइम क्या हुआ है? आदित्य वर्मन का उल्लेख उसके जो प्रपौत्र मेरू वर्मन के भरमौर शिलालेख में मिलता है। अब देखिए जो आदित्य वर्मन है ना, उसका प्रपौत्र होगा कौन? मेरू वर्मन, जो आगे राजा दिया गया है। तो इसका एक शिलालेख होगा, उसमें ये अपने आ, मतलब आदित्य वर्मन का उल्लेख करेगा। तो आदित्य वर्मन का प्रपुत्र कौन होता है? मेरू वर्मन। और मेरू वर्मन 680 ईस्वी के आसपास जो है भरमौर शिलालेख जो बनाएगा, लिखेगा भरमौर शिलालेख, उसमें ये किसका वर्णन करता है? आदित्य वर्मन का। तो आदित्य वर्मन का उल्लेख कहाँ मिलता है? मेरुवर्मन के भरमौर शिलालेख में। आदित्य वर्मन का उल्लेख मिलता है मेरुवर्मन के भरमौर शिलालेख में। इस तरह से भी क्वेश्चन आ सकता है कि मेरुवर्मन के भरमौर शिलालेख में Chamba के किस राजा को उल्लेख मिलता है? तो आदित्य वर्मन का। आदित्य वर्मन पहला राजा था जिसने सर्वप्रथम अपने नाम के साथ वर्मन का उपनाम जोड़ा। तो अब देखिए जब हमने पढ़ा है कि जो आदित्य वर्मन था वो पहला ऐसा राजा था जिसने अपने नाम के साथ क्या जोड़ा था? वर्मन उपनाम जोड़ा था, वर्मन। और तब भी जो इससे पहले हम राजा पढ़ रहे थे मारू, उसके लिए मतलब उसके नाम के साथ वर्मन नहीं लगा था, ठीक है, क्योंकि आदित्य वर्मन ऐसा पहला राजा है जिसने अपने नाम के साथ वर्मन उपनाम जोड़ा है। कुल्लू के इतिहास में भी सबसे पुराना उल्लेख संभवतः आदित्य वर्मन के बारे में है। अगर हम कुल्लू के इतिहास की बात करें तो जो उसका मतलब साथी राज्य था, तो कुल्लू के इतिहास में भी सबसे पुराना उल्लेख संभवतः आदित्य वर्मन के बारे में मिला है। तो यहाँ पर ये आशंका है कि जो कुल्लू का इतिहास है उसमें सबसे पुराना उल्लेख किस राजा का है, Chamba के किस राज्य का है, तो आदित्य वर्मन का। वैसे इससे क्वेश्चन नहीं भी बन सकता है, लेकिन फिर भी आपको ये ध्यान रख, क्योंकि यहाँ पर ये ऐसे टोटली नहीं दिया गया है कि एग्जैक्टली कि जो है आदित्य वर्मन है वो उस समय राजा था जो कुल्लू के इतिहास में जिसका वर्णन मिलता है, लेकिन बोला गया है कि संभवतः इस तरह से लगता है कि आदित्य वर्मन राजा होगा उस टाइम जब कुल्लू के इतिहास में जिसका वर्णन मिलता है, Chamba के जिस सबसे पुराने राजा का वर्णन मिलता है, ऐसा संभव है कि वो आदित्य वर्मन होगा। तो इसलिए ये एग्जैक्ट नहीं है, तो यहाँ से क्वेश्चन बनने के चांसेस थोड़े कम हैं। बाकी आप याद तो रख सकते हैं कि आदित्य वर्मन जो है सबसे पुराना राजा है जिसका उल्लेख कुल्लू के इतिहास में मिलता है।
इसके अलावा जो बालावर्मन 640 ईस्वी में दिवाकर वर्मन Chamba के राजा हुए हैं, जो बालावर्मन हुए हैं और जो दिवाकर वर्मन हुए हैं, इनके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट ज़्यादा नहीं है, तो इसलिए इनका सिर्फ नाम दिया गया है कि बालावर्मन 640 ईस्वी के आसपास हुए हैं राजा। इसके बाद दिवाकर वर्मन 660 के आसपास हुए हैं। देखिए इनकी जो कार्यकाल है अगर आप देखें तो इसमें 20-20 वर्षों का फ़र्क है। देखो 620 में आदित्य वर्मन था, इसके बाद 640 में बालावर्मन हुआ है, 660 में दिवाकर वर्मन हुआ है, उसके बाद मेरुवर्मन आ जाएगा 680 में। तो आदित्य वर्मन और मेरुवर्मन के बीच में दो राजा हुए हैं, ठीक है। तभी ये प्रपौत्र का नाम बोला गया था इन्हें, इनका आदित्य वर्मन का। अब पढ़ते हैं हम लोग मेरुवर्मन के बारे में कि मेरुवर्मन के इम्पोर्टेंट पॉइंट्स क्या हैं Chamba से रिलेटेड। तो मेरुवर्मन 680 ईस्वी में राजा बनता है। मेरुवर्मन भरमौर का सबसे शक्तिशाली राजा कहा गया है इसे, कि ये भरमौर का सबसे शक्तिशाली राजा हुआ है। मेरुवर्मन ने वर्तमान Chamba शहर तक अपने राज्य का विस्तार किया था। तो वर्तमान Chamba शहर तक किसने विस्तार किया था? मेरुवर्मन ने। उसके साथ ही कुल्लू के राजा दत्तेश्वर पाल को हराया था। ये इंपॉर्टेंट है कि Chamba के किस राजा ने कुल्लू के राजा दत्तेश्वर पाल को हराया था, वो है मेरुवर्मन। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है यहाँ से जो बन सकता है कि कुल्लू के राजा दत्तेश्वर पाल को Chamba के किस राजा ने हराया था? मेरुवर्मन ने। या मेरुवर्मन ने कुल्लू के किस राजा को हराया था? तो राजा दत्तेश्वर पाल को। दोनों तरह से क्वेश्चन आ सकता है कि Chamba के किस राजा ने कुल्लू के राजा दत्तेश्वर पाल को हराया, मेरुवर्मन ने, या कुल्लू के राजा दत्तेश्वर पाल को, सॉरी मेरुवर्मन के द्वारा कुल्लू के किस राजा को हराया गया, तो राजा दत्तेश्वर पाल को। मेरुवर्मन ने भरमौर में कौन कौन से मंदिर बनाए हैं? एक तो मणि महेश, लक्षणा देवी मंदिर और इसके बाद गणेश मंदिर, नरसिंह मंदिर और छतराड़ी की शक्ति देवी के मंदिर का निर्माण कराया है। तो मेरुवर्मन ने जो भरमौर में मणि महेश मंदिर, फिर लक्षणा देवी मंदिर, गणेश मंदिर, नरसिंह मंदिर, छतराड़ी में शक्ति देवी मंदिर का निर्माण कराया है। कौन कौन से मंदिर? मणि महेश मंदिर, लक्षणा देवी मंदिर, गणेश मंदिर, नरसिंह मंदिर और छतराड़ी में शक्ति देवी मंदिर का निर्माण किसने कराया है? मेरुवर्मन ने। जो गुग्गा शिल्पी था ये मेरुवर्मन का प्रसिद्ध शिल्पी था। मेरुवर्मन का प्रसिद्ध शिल्पी का नाम क्या था? गुग्गा शिल्पी, ठीक है। गुग्गा जो था ये शिल्पी था और ये मेरुवर्मन का प्रसिद्ध शिल्पी था। राम नामक राम नामक स्थान पर मिले अषाद, सॉरी गम नामक स्थान है, गम नामक स्थान पर मिले अषाद आस्था नामक सामंती राजा के शिलालेख में मेरुवर्मन का वर्णन मिलता है। जो एक गम नामक स्थान है वहाँ पर क्या हुआ है कि यहाँ पर कुछ अषाद आस्था नामक सामंती राजा के शिलालेख मिले हैं। तो यहाँ पर जो शिलालेख मिला है वो किसका मिला है? अषाद या आस्था नामक सामंती राजा का, ठीक है। और इसमें मेरुवर्मन का वर्णन मिलता है। तो बोला गया है कि अषाद आस्था का जो नामक सामंती राजा था जो, जिसका शिलालेख मिला है उसमें मेरुवर्मन का वर्णन मिलता है। ये कहाँ मिला है? गम नामक स्थान पर। गम नामक स्थान पर ये जो है शिलालेख मिलता है अषाद आस्था का, जिसमें मेरुवर्मन का वर्णन मिलता है।
इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे कि अजय वर्मन के बारे में जो इम्पोर्टेंट है चंबा से। तो अजय वर्मन गद्यों के अनुसार वह अजय वर्मन के समय दिल्ली से आकर भरमौर बसे थे। तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि गद्यों के अनुसार वो किस राजा के समय में दिल्ली से आकर यहाँ पर चंबा भरमौर में बसे थे, तो वो राजा था राजा अजय वर्मन। राजा अजय वर्मन के समय की बात है कि गद्दी कहते हैं कि उनके अनुसार राजा अजय वर्मन के समय दिल्ली से आकर वो भरमौर में बसे थे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट राजा है लक्ष्मी वर्मन। तो लक्ष्मी वर्मन के बारे में एक स्टोरी भी इम्पोर्टेंट है जो कहा गया है कि देखो लक्ष्मी वर्मन के समय राज्य में हैजा महामारी फैल गई थी। तो हैजा महामारी फैल जाती है लक्ष्मी वर्मन के समय में, जिसमें बहुत लोग मारे जाते हैं। इसी समय जो किरात होते हैं, तिब्बती किरात या तिब्बती जो होते हैं वो चंबा पर या भरमौर पर आक्रमण कर देते हैं और राजा को मार देते हैं। ठीक है, राजा को मार देते हैं इस मतलब महामारी का फ़ायदा उठाकर। ठीक है, वो आक्रमण कर देते हैं और राजा को मार देते हैं और राज्य पर अपना अधिकार स्थापित कर लेते हैं। इस परिस्थिति का लाभ उठाकर कुल्लू के शरणार्थी राजा राज, राजा जो जरेश्वर पाल थे उसने बुशहर रियासत की सहायता से स्वयं को स्वतंत्र करवा लिया। तो इसी स्थिति का देखो फ़ायदा उठाते हैं कि जो कुल्लू के राजा होते हैं, ठीक है, तो कुल्लू के राजा पहले चंबा के अंडर आते थे, कुल्लू के राजा चंबा के अंडर आते थे। जैसे अभी हमने पढ़ा था कि जो मेरू वर्मन था उसने दत्तेश्वर पाल को हराया था, तो मेरू वर्मन ने दत्तेश्वर पाल को हराया तो तब से लेकर कुल्लू जो था वो चंबा के अधीन आता था। लेकिन जैसे ही इन्होंने तिब्बतियों ने आक्रमण किया और लक्ष्मी वर्मन को मार दिया, तो लक्ष्मी वर्मन को जैसे मारने के बाद तो तिब्बतियों का कब्जा हो गया। तो अब कुल्लू के जो राजा थे वो भरमौर सॉरी इधर बुशहर की सहायता लेते हैं। जो कुल्लू के राजा होते हैं किसकी सहायता लेते हैं? बुशहर की सहायता लेते हैं। बुशहर के राजा की सहायता से खुद को आज़ाद करा लेते हैं। तो कुल्लू के कौन से राजा होते हैं? जारेश्वर पाल या जोरेश्वर पाल इनका नाम दिया गया है। जरेश्वर पाल जो है वो बुशहर रियासत की हेल्प से, ये कुल्लू के राजा होते हैं और ये बुशहर रियासत की हेल्प से स्वयं को स्वतंत्र करवा लेते हैं। किससे? चंबा से। चंबा से खुद को आज़ाद करवा लेते हैं। कौन? कुल्लू के शरणार्थी राजा जरेश्वर पाल। और ये किससे हेल्प लेते हैं? बुशहर रियासत की हेल्प लेते हैं और खुद को आज़ाद करवा लेते हैं। नेक्स्ट मुसान वर्मन के बारे में पढ़ते हैं। तो मुसान वर्मन ये लक्ष्मी वर्मन के ही बेटे हैं। तो जो स्टोरी थी वो आगे कंटिन्यू होगी यहाँ पर कि जैसे लक्ष्मी वर्मन की मृत्यु हो जाती है तो रानी क्या करती है, राज्य से भागकर एक गुफा में पुत्र को जन्म देती है। तो लक्ष्मी वर्मन की मृत्यु के बाद रानी राज्य से भागकर एक गुफा में पुत्र को जन्म देती है। तो पुत्र को गुफा में छोड़कर रानी आगे बढ़ गई, परंतु वजीर और पुरोहित रानी की सच्चाई जानने जानने के बाद जब गुफा में लौटे तो बहुत सारे चूहे जो थे वो बच्चे की रक्षा करते हुए पाया उन्होंने उसको कि बहुत सारे जो चूहे हैं वो बच्चे की रक्षा कर रहे थे। यहीं से जो राजा है उसका नाम मुसान वर्मन रखा गया। रानी और मुसान वर्मन सुकेत के राजा के पास रहे। तो रानी और जो मुसान वर्मन है उनको किसके पास, मतलब उन्होंने कहाँ शरण ली? उन्होंने सुकेत के राजा के पास शरण ली।
सुकेत के राजा ने अपनी बेटी का विवाह मुसान वर्मन से कर दिया और उसे पंगाना भी जागीर दहेज में दे दी। तो जो मुसान वर्मन है, उनके साथ सुकेत के राजा क्या करते हैं, अपनी बेटी का विवाह कर देते हैं और उनको पंगाना को जागीर दहेज में दे देते हैं, पंगाना की जागीर दहेज में दे देते हैं। मुसान वर्मन की शादी अपनी बेटी के साथ कराकर सुकेत के राजा ने क्या करा, पंगाना को दहेज के रूप में दे दिया। मुसान वर्मन ने सुकेत की सेना के साथ ब्रह्मपुर पर पुनः अधिकार कर लिया। अभी क्या करते हैं, ब्रह्मपुर मतलब Chamba पर, भरमौर Chamba पर कि क्या करते हैं, वापस अधिकार कर लेते हैं किसकी हेल्प से, सुकेत की सेना की हेल्प से। और मुसान वर्मन के शासनकाल में चूहों को मारने पर प्रतिबंध लगाया गया, क्योंकि इनकी रक्षा चूहों ने की थी, तो इसलिए मुसान वर्मन के काल में चूहों को मारने पर प्रतिबंध लगाया गया। पहले क्वेश्चन बहुत पूछा जाता था कि जो चूहे, चूहों को मारने पर प्रतिबंध किस राजा के टाइम में लगाया गया था, तो Chamba के राजा मुसान वर्मन के समय में। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट राजा हुए हैं Chamba के, वो हैं साहिल वर्मन। तो साहिल वर्मन के बारे में दिया गया है कि साहिल वर्मन 920 ईस्वी में Chamba शहर के की स्थापना की है इन्होंने। राजा साहिल वर्मन के दस पुत्र एवं एक पुत्री थी जिसका नाम चंपावती था। ठीक है, साहिल वर्मन के दस पुत्र थे और एक पुत्री थी जिसका नाम चंपावती था। उसने Chamba शहर अपनी पुत्री के नाम पर ही रखा है, जो चंपावती के नाम पर। ठीक है, उसके बाद राजधानी ब्रह्मपुर से Chamba ले गया और जैसे उसने Chamba शहर की स्थापना की तो राजधानी ब्रह्मपुर से Chamba ले गया। कौन? साहिल वर्मन। मतलब साहिल वर्मन ने राजधानी ब्रह्मपुर से Chamba स्थानांतरित की। साहिल वर्मन की पत्नी जो रानी नैना देवी ने शहर में पानी की व्यवस्था के लिए अपने प्राणों का बलिदान दे दिया। हाँ, ऐसा हुआ था कि यहाँ पर जो साहिल वर्मन को सपना आया था कि अगर जब तक इसके परिवार से किसी की बलि नहीं दी जाएगी तब तक जो वो पानी की आपूर्ति नहीं पूरी होगी, मतलब यहाँ पर Chamba में। तो इसलिए जो रानी नैना देवी होती है वो अपने प्राणों की मतलब एक तरह से दान देती है, एक तरह से वो क्या करती है, खुद को खुद के प्राणों का बलिदान देती है और जो Chamba शहर है वहाँ पर जो पानी की कमी जो है वो पूरी हो जाती है। जिस नाले से वो चाह रहे थे कि वहाँ से पानी आ जाएगा उनकी Chamba रियासत में, तो वहाँ पर उनको एक तरह से बलि दे दी उन्होंने अपनी। जिसके बाद क्या बोलते हैं, Chamba रियासत में पानी की जो कमी है वो पूरी हो गई। तब से लेके जो रानी नैना देवी है उनकी याद में प्रतिवर्ष ही मेला मनाया जाता है। यह मेला जो है महिला और बच्चों के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, राजा साहिल वर्मन ने लक्ष्मी नारायण, चंद्रशेखर साहू, चंद्रगुप्त और कामेश्वर मंदिर का निर्माण भी करवाया। तो यहाँ से आप समझ सकते हो, एक तो सूही मेला याद रखना कि Chamba में है और ये लगता है, और ये बच्चों और महिलाओं के लिए लगता है, और ये जो रानी नैना देवी है उनके बलिदान को याद करने के लगा लगता है। फिर जो साहिल वर्मन है उन्होंने भी मंदिर बनाया है, लक्ष्मी नारायण मंदिर, चंद्रशेखर साहू मंदिर, चंद्रगुप्त मंदिर, कामेश्वर मंदिर का निर्माण करा है किसने? साहिल वर्मन ने।
और जो युगांकर वर्मन है आगे, ये साहिल वर्मन का सबसे बड़ा पुत्र होता है। युगांकर वर्मन युगांकर वर्मन साहिल वर्मन का सबसे बड़ा पुत्र है। साहिल वर्मन ने अपने कार्यकाल में तांबे की मुद्रा चकली चलाई थी। तो ये इंपॉर्टेंट है कि जो साहिल वर्मन है ये अपने काल में क्या करते हैं, तांबे की मुद्रा चकली चलाते हैं। मतलब दसवीं शताब्दी में ये क्या करते हैं, तांबे की मुद्रा चकली चलाते हैं। साहिल वर्मन के बारे में जानकारी राजा सोमवर्मन और अस्तुवर्मन के ताम्रपत्र लेखों से मिलती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ से भी कि जो साहिल वर्मन के बारे में जानकारी है वो सोमवर्मन और अस्तुवर्मन के ताम्रपत्र से मिलती है। तो या फिर ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है कि राजा सोमवर्मन और अस्तुवर्मन के ताम्रपत्र लेखों से Chamba के किस राजा के बारे में जानकारी मिलती है, तो साहिल वर्मन के बारे में मिलती है। किससे? जो साहिल वर्मन के बारे में लिखी गई है किसमें? राजा सोमवर्मन और अस्तुवर्मन के ताम्रपत्र लेखों में। तो राजा सोमवर्मन और अस्तुवर्मन के ताम्रपत्र लेखों में साहिल वर्मन के बारे में जानकारी दी गई है। राजा साहिल वर्मन ने गुरु योगी चरपटनाथ थे। उनके जो साहिल वर्मन के गुरु कौन थे? योगी चरपटनाथ। योगी चरपटनाथ थे साहिल वर्मन के गुरु। और 84 साधुओं के वरदान से जो उनको 84 साधुओं का वरदान मिला था, उसके बाद ही साहिल वर्मन ने को भरमौर में 10 पुत्र और एक पुत्री हुई। तो इनके वरदान के बाद ही जो साहिल वर्मन है उनको 10 पुत्र और पुत्री हुई है। और इन साधुओं का नेता कौन था? योगी चरपटनाथ, जो उनके गुरु थे। साहिल वर्मन को कीर और तुर्शकों को के दलों को हिमाचल प्रदेश से खदेड़ने का श्रेय जाता है। यहाँ से भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन चुका है और आगे भी बनने की पॉसिबिलिटी है कि जो साहिल वर्मन है उन उन्होंने क्या किया था, कीर और तुर्शकों को हिमाचल प्रदेश से खदेड़ने का श्रेय जाता है। तो Chamba के किस राजा को कीर और तुर्शकों को हिमाचल प्रदेश से खदेड़ने का श्रेय जाता है, वो है राजा साहिल वर्मन। तो Chamba के राजा साहिल वर्मन ने कीर और तुर्शकों को हिमाचल प्रदेश से खदेड़ दिया था। भरमौर से Chamba राजधानी बदलने का सुझाव राजा साहिल वर्मन को योगी चरपटनाथ ने ही दिया था। तो भरमौर से राजधानी जो है बदलने का सुझाव कि भरमौर से राजधानी Chamba कर दी जाए, ये सुझाव किसने दिया है? योगी चरपटनाथ ने ही साहिल वर्मन को दिया था। जैसे हमने पढ़ा कि युगांकर वर्मन साहिल वर्मन का सबसे बड़ा बेटा था, तो आगे यही राजा बनते हैं युगांकर वर्मन। फिर बोला गया है युगांकर वर्मन जब 940 ईस्वी में राजा बने हैं। इसके बाद जो पत्नी जो त्रिभुवन रेखा देवी ने भरमौर में नरसिंह मंदिर का निर्माण कराया। जो साहिल वर्मन की सॉरी युगांकर वर्मन की पत्नी होती हैं त्रिभुवन रेखा देवी। युगांकर वर्मन की जो पत्नी है त्रिभुवन रेखा देवी ने भरमौर में नरसिंह मंदिर का निर्माण करवाया है। युगांकर वर्मन ने Chamba में गौरीशंकर मंदिर का निर्माण कराया है। तो दोनों ही मंदिर इंपॉर्टेंट है। अभी नरसिंह मंदिर ज़्यादा बने हैं, मीर वर्मन के टाइम में भी एक नरसिंह मंदिर बना है। तो ये पूछे जाने की पॉसिबिलिटी थोड़ी कम है, क्योंकि या फिर ऐसा पूछ सकते हैं कि युगांकर वर्मन के समय में जो नरसिंह मंदिर बना है उसका निर्माण किसने कराया, तो उनकी पत्नी त्रिभुवना रेखा देवी ने किया है इसका निर्माण। और युगांकर वर्मन ने कौन सा मंदिर बनाया? गौरी शंकर मंदिर। तो गौरी शंकर मंदिर की स्थापना किसने की है? युगांकर वर्मन ने।
नेक्स्ट जो राजा हुए हैं वो हैं सलवाहन वर्मन, एक हज़ार चालीस ईस्वी में राजा बने। राजतरंगिणी के अनुसार कश्मीर के शासक अनंतदेव ने भरमौर पर सलवाहन वर्मन के समय में आक्रमण किया था। इंपॉर्टेंट है कि राजतरंगिणी के अनुसार जो कश्मीर के राजा अनंतदेव है वो भरमौर पर किस राजा के समय में आक्रमण करता है? तो राजा सलवाहन वर्मन के समय में। राजतरंगिणी के अनुसार कश्मीर का शासक कौन होता है? अनंतदेव। वो भरमौर पर सलवाहन वर्मन के समय में आक्रमण करता है। तो क्वेश्चन आ सकता है कि राजतरंगिणी के अनुसार, राजतरंगिणी के अनुसार कश्मीर का शासक अनंतदेव भरमौर पर किस राजा के समय में आक्रमण करता है? सलवाहन वर्मन के समय में। या फिर आ सकता है कि राजतरंगिणी के अनुसार कश्मीर के किस राजा ने भरमौर पर सलवाहन वर्मन के समय में आक्रमण किया था? तो सलवाहन वर्मन के समय में जो कश्मीर के राजा जो आक्रमण करता है उनका नाम है अनंतदेव। मतलब अनंतदेव और जो यह सलवाहन वर्मन है, अनंतदेव और सलवाहन वर्मन के बीच में युद्ध हुआ था। अनंतदेव ने सलवाहन वर्मन के समय में आक्रमण किया था और इसमें लिखा गया राजतरंगिणी में। सलवाहन वर्मन के कार्यकाल के शिलालेख मिले हैं, तो सलवाहन वर्मन के समय के शिलालेख मिले हैं जिसमें तीसरा प्रंगना और सेई कोठी का उस समय बल्लार बसोली राज्य में होने का पता चलता है। तो जो सलवाहन वर्मन है उनके टाइम में जो शिलालेख मिले हैं उससे क्या पता चलता है कि जो तिस्सा प्रंगना है और सेई कोठी है उस समय कहाँ थे? बलार बसोली राज्य में थे। ये जानकारी किससे मिलती है? जो शिलालेख सलवाहन वर्मन के समय में मिले हैं। तो ये भी पूछा जा सकता है कि जो तिस्सा प्रंगना और सेई कोठी के बलार बसोली राज्य में होने का पता जिस शिलालेख से मिलता है वो किसके कार्यकाल के हैं? तो सलवाहन वर्मन के कार्यकाल के हैं। सलवाहन वर्मन के कार्यकाल के जो शिलालेख मिले हैं उससे क्या पता चलता है कि जो तिस्सा प्रंगना है और जो सेई कोठी है किस राज्य में होने का पता चलता है? तो यहाँ से भी पूछा जा सकता है कि किस राज्य में होने का पता चलता है तिस्सा प्रज्ञा और सेई कोठी का, कि वो किस राज्य के पार्ट थे उस वक्त सलवाहन वर्मन के समय में, वो बल्लार बसोली राज्य के पार्ट थे, तिस्सा प्रज्ञा और सेई कोठी। उसके बाद है सलवाहन वर्मन की मृत्यु अनंतदेव से लड़ते हुए हो गई। अब जैसे अनंतदेव ने इनके राज्य पर आक्रमण कर दिया था तो सलवाहन वर्मन की मृत्यु अनंतदेव से लड़ते हुए हो गई। उसके बाद जो उसके पुत्र सोमवर्मन और अस्तुवर्मन, जो सोमवर्मन हुए हैं वो 1060 में और अस्तुवर्मन 1080 ईस्वी में राजा बने। तो सोमवर्मन और अस्तुवर्मन राजा बने हैं। इसके बाद सलवाहन वर्मन के बाद कौन राजा बने हैं? सोमवर्मन। सोमवर्मन बने हैं 1060 में और अस्तुवर्मन कब बने हैं? 1080 में। ठीक है, तो ये किसके बाद? सलवाहन वर्मन के बाद जो उनके पुत्र होते हैं वो राजा बनते हैं। सोमवर्मन 1060 में और जो अस्तुवर्मन है वो 1080 में राजा बनते हैं। इसके बाद बोला है कि अस्तुवर्मन जो होते हैं, जो अस्तुवर्मन बाद में राजा बनते हैं जो 1080 में, वो क्या करते हैं, अपनी बहन वापिका का विवाह अनंतदेव के पुत्र कलश से कर देते हैं। तो वो Chamba और जो ये जम्मू कश्मीर के जो रिलेशन है उसको सुधारने के लिए क्या करते हैं कि अस्तुवर्मन 1080 में जो राजा बनते हैं, जो ये सलवाहन वर्मन के ही बेटे हैं ये, तो ये क्या करते हैं कि अपना जो उनकी बहन होती है वापिका, उसका विवाह किससे करते हैं? अनंत देव के पुत्र कलश से कर देते हैं।
तो अस्तुवर्मन अपनी बहन वापिका का विवाह अनंत देव के पुत्र कलश से कर दिया इन्होंने। कलश का जो पुत्र होता है हर्ष, बाद में कश्मीर का राजा बना। अब जो कलश का पुत्र है हर्ष, वो बाद में क्या बनता है? कश्मीर का राजा बन जाता है। ठीक है, तो कलश का पुत्र जो हर्ष है वो बाद में कश्मीर का राजा बन गया। अब इसके बाद है कि जसाटा या ज्येष्ठ वर्मन एक हज़ार पाँच सौ ग्यारह सौ पाँच में जो राजा बनते हैं, बोला गया है कि जसाटा वर्मन पांगी और चुर, और चुराह के लोह टिकरी शिलालेख जो कि ग्यारह सौ चौदह के समय के हैं के अनुसार ग्यारह सौ पाँच में राजा बना। तो इनके जो जसाटा वर्मन के राजा बनने का उल्लेख मिला है, ठीक है, लोह टिकरी शिलालेख में, ठीक है। लोह टिकरी शिलालेख जो है उसमें कहा गया है कि जो जसाटा वर्मन है उसमें वो 1105 में राजा बना, ठीक है। जो अब शिलालेख है वो बाद में बना है। शिलालेख जो लोह टिकरी शिलालेख है वो 1114 ईस्वी के समय का है। शिलालेख कब का है? लोह टिकरी शिलालेख 1114 के समय का। तो इसने 1114 में बेशक लिखा गया, लेकिन इसने जानकारी कब की दी है? 1105 की। थोड़े समय पहले की इन्होंने जानकारी देते हुए कहा है कि 1105 में जसाटा वर्मन जो है वो Chamba का राजा बना है। ये जानकारी जब लोह टिकरी शिलालेख 1114 में बना था उस समय ये जानकारी उसमें लिखी गई। और ये पांगी और चुराहा के, पांगी और चुराहा में है ये जो लोह टिकरी शिलालेख है, ठीक है। तो जसाटा वर्मन जो है वो इसके बारे में लिखा गया उसमें पांगी और चुराहा के लोह टिकरी शिलालेख में, पांगी और चुराहा के लोह टिकरी शिलालेख में उसके अनुसार 1105 में जसाटा वर्मन जो है राजा बना है। और ये जो शिलालेख है ये 1114 के समय का है, ठीक है। जसाटा वर्मन ने कश्मीर के राजा हर्ष की लहारा वंश की सुशाला के विरुद्ध सहायता की थी। अच्छा, अब आप देख सकते हो कि पहले जो Chamba है और जो कश्मीर है उनके बीच में दुश्मनी थी, लेकिन जैसे ही अस्तुवर्मन क्या करता है, अपनी बहन वापिका का विवाह कर देता है अनंत देव के पुत्र कलश से, तो यहाँ पर अब क्या है, इनके फैमिली रिलेशन स्थापित हो जाते हैं। तो अभी ये एक दूसरे के साथ युद्ध नहीं कर रहे हैं जब तक अब चल पाता है ये वाला इलाज भी। तो जसाटा वर्मन ने कश्मीर के राजा जो हर्ष है उनकी लहारा वंश के जो सुशाला के विरुद्ध सहायता की थी। तो अभी देखिए इसी कारण जो आगे अपने रिलेशंस को ठीक रखते हुए जसाटा वर्मन ने भी क्या कि कश्मीर के राजा हर्ष की सहायता कर रहे हैं, ठीक है। तो कश्मीर के राजा जो हर्ष होते हैं उनकी सहायता करते हैं किसके विरुद्ध? लहारा वंश के सुशाला के विरुद्ध। लहारा वंश का एक सुशाला नाम का राजा होता है, उसके विरुद्ध जो है राजा हर्ष की सहायता कौन करता है? जसाटा वर्मन। जसाटा वर्मन Chamba का राजा है और कश्मीर का राजा हर्ष है। वो दोनों मतलब एक टीम में है और ये एक जसाटा वर्मन राजा हर्ष की हेल्प कर रहे हैं किसके विरुद्ध? लहारा वंश के सुशाला के विरुद्ध।
पांगी शिलालेख के अनुसार जसाटा वर्मन ने 1105 ईस्वी के दौरान लाहौल घाटी पर कब्जा बनाए रखा। तो जो पांगी शिलालेख है उसके अनुसार भी क्या कहा गया है कि जो जसाटा वर्मन है उसने 1105 के दौरान लाहौल घाटी पर कब्जा बनाए रखा। ये पांगी शिलालेख में लिखा है कि जसाटा वर्मन ने 1105 ईस्वी के दौरान लाहौल घाटी पर कब्जा बनाए रखा। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट राजा होता है उदयवर्मन। उदयवर्मन ने कश्मीर के राजा सुशाला से अपने दो पुत्रियों देवलेखा और तारलेखा का विवाह किया, जो सुशाला को 1128 में मृत्यु के बाद सती हो गई। जो सुशाला की बाद में 1128 में मृत्यु जाती है और वो सती हो जाती है। अभी हमने देखा कि देखो राजा हर्ष और सुशाला, लहारा वंश के जो सुशाला थे, इनके आपस में लड़ाई चल रही थी। और बाद में देखो जो जसाटा वर्मन है उसने तो हर्ष का साथ दिया था। Chamba के राजा ने किसका साथ दिया था? राजा हर्ष का, कश्मीर के राजा राजा हर्ष का। लेकिन क्या होता है बाद में सुशाला ही राजा बन जाता है। अब जब सुशाला राजा बन जाता है तो उदयवर्मन ने अब इसके साथ भी अपने रिलेशन ठीक करने थे। तो उदयवर्मन क्या करता है, कश्मीर के राजा, अब जब कश्मीर का राजा कौन होता है? सुशाला, तो उसके साथ अपनी दो पुत्रियों देवलेखा और तारालेखा का विवाह कर देता है। तो उदयवर्मन क्या करता है, कश्मीर के राजा सुशाला के साथ अपनी दो पुत्रियों देवलेखा और तारालेखा का विवाह कर देता है। और जैसे ही सुशाला की मृत्यु ग्यारह सौ अट्ठाईस में होती है तो ये जो देवलेखा और तारा तारालेखा हैं ये भी उसकी मृत्यु के बाद सती हो गई। अब नेक्स्ट आगे राजा है ललित वर्मन। तो ललित वर्मन के बारे में देखते हैं। ललित वर्मन के कार्यकाल के दो पत्थर लेख हैं। तो ललित वर्मन के कार्यकाल के दो फेमस जो पत्थर लेख हैं वो हैं देवरी कोठी और सैचुनाला पांगी, यहाँ से प्राप्त हुए हैं। तो ललित वर्मन के कार्यकाल के जो दो पत्थर लेख हैं, शिलालेख हैं या पत्थर लेख हैं, वो कहाँ से प्राप्त हुए हैं? वो मिले हैं देवरी कोठी और सैचुनाला पांगी से। देवरी कोठी और सैचुनाला पांगी से, जिससे पता चलता है कि जो तिस्सा और पांगी क्षेत्र उसके कार्यकाल में Chamba रियासत के हिस्से थे। ठीक है, जो अभी हमने पहले पढ़ा था कि जो तिस्सा प्रज्ञा था, ठीक है, वो क्या पता चलता था, और सही कोठी, तिस्सा प्रज्ञा और सही कोठी बसोली राज्य के हिस्से थे। ठीक है, ये किसमें लिखा था? जो सलवाहन वर्मन के टाइम में शिलालेख मिले थे। ठीक है, सलवाहन वर्मन के टाइम में जो शिलालेख मिला था उसमें लिखा था कि जो तिस्सा प्रज्ञा और सही कोठी है वो बसोली राज्य के थे, बसोली राज्य का हिस्सा था, मतलब उसके काल में सलवाहन वर्मन के टाइम में। लेकिन देखो जब ललित वर्मन का काल आता है तो जो तिस्सा है, तिस्सा प्रज्ञा जो है ये किस में आ जाएगा? Chamba रियासत में आ जाएगा, ललित वर्मन के टाइम की बात है। और पांगी क्षेत्र भी बताया गया है कि तिस्सा और जो पांगी क्षेत्र है वो Chamba रियासत के भाग थे। ठीक है, अब देखिए इन्होंने दिया गया है कि देवरी कोठी शिलालेख ग्यारह सौ साठ ईस्वी में ये लिखा गया, बनाया गया था, मतलब, और राणा नागपाल के द्वारा। और जो पांगी शिलालेख है वो ग्यारह सौ सत्तर में सलाही के पास राणा रुद्रपाल जो है उनके द्वारा अंकित करवाए गए थे। इन दोनों शिलालेखों में ललित वर्मन को महा महाराज धीराज लिखा हुआ था। अब हम जो ये दो पत्थर लेख हैं, शिलालेख हैं, इनके बारे में देख लेते हैं।
अच्छा, इससे पहले आप बस इतना याद रखिएगा कि जो ये दो पत्थर लेख हैं, देवरी कोठी और सैचुनाला, इससे पता क्या चलता है कि तिस्सा और जो पांगी क्षेत्र है वो कहाँ के हिस्से थे? चंबा रियासत के हिस्से थे। तो पहले आपको सिर्फ ये ध्यान रखना भी, एक पॉइंट ध्यान रखिए ललित वर्मन के कार्यकाल का, कि जो ललित वर्मन के कार्यकाल में दो पत्थर लेख मिले हैं, देवरी कोठी और सैचुनाला जो पांगी से, उससे पता चलता है कि जो तिस्सा है और जो पांगी है वो चंबा के ही हिस्से थे, चंबा रियासत के ही भाग थे। ठीक है, अब जो ये देवरी कोठी और सैचुनाला पांगी शिलालेख प्राप्त हुए हैं, इनके बारे में देखते हैं। तो जो देवरी कोठी शिलालेख है, पत्थर लेख है, ये ना, राजा नागपाल के द्वारा बनवाया गया था। कब? 1160 में। तो 1160 में राजा नागपाल के द्वारा देवरी कोठी शिलालेख या पत्थर लेख बनाया गया था। देवरी कोठी शिलालेख 1160 ईस्वी में बनाया गया है राजा नागपाल के द्वारा। तो देवरी कोठी शिलालेख कब बना है? 1160 में। किस राजा के द्वारा? नागपाल के द्वारा। ठीक है, और इसमें मतलब ललित वर्मन के बारे में भी उल्लेख मिला है, इसलिए देखो ललित वर्मन के टाइम का हम पढ़ रहे हैं। ललित वर्मन के साथ क्यों पढ़ रहे हैं हम लोग ये? देखो ललित वर्मन तो 1143 में राजा बना है, लेकिन हमने देवरी कोठी और सैचुनाला पांगी जो पत्थर लेख हैं ये ललित वर्मन के कार्यकाल में इसलिए भी पढ़ रहे हैं क्योंकि दोनों में ललित वर्मन का उल्लेख मिलता है। ठीक है, दोनों जो ये पत्थर लेख हैं इसमें शिलालेख में या फिर पत्थर लेख में दोनों में क्या है, ललित वर्मन का के टाइम पीरियड का ललित वर्मन का उल्लेख मिलता है, इसलिए हम ये ललित वर्मन के साथ पढ़ रहे हैं। तो जो देवरी कोठी है, देवरी कोठी जो शिलालेख है वो 1160 में राजा नागपाल के द्वारा बनाया गया था, लिखा लिखवाया गया था। तो 1160 में नागपाल ने कौन सा शिलालेख स्थापित करवाया था? देवरी कोठी। और उसके बाद जो सैचुनाला पांगी शिलालेख है वो 1170 में, 10 साल बाद 1170 में राजा लुद्रपाल द्वारा स्थापित कराया गया था। रा, जो राणा लुद्रपाल के द्वारा स्थापित किया गया था। पहला राणा नागपाल के द्वारा, दूसरा राणा लुद्रपाल के द्वारा। देवरी कोठी जो शिलालेख है वो 1160 में राणा नागपाल के द्वारा, और सैचुनाला जो पांगी शिलालेख है वो 1170 में लुद्रपाल के द्वारा। सैचुनाला पांगी जो शिलालेख है कब? 1170 में, और राणा लुद्रपाल के द्वारा ये स्थापित कराए गए थे। और जिससे पता चलता है कि तिस्सा और पांगी क्षेत्र उसके मतलब ललित वर्मन के कार्यकाल में चंबा रियासत के भाग थे। ठीक है, और ये दो देवरी कोठी और सैचुनाला जो पांगी दोनों शिलालेख हैं, इसमें क्या कहा गया है? ललित वर्मन को महाराज धीराज इनका नाम लिखा गया है। तो आप इधर से भी क्वेश्चन बन सकता है कि जो देवरी कोठी और सैचुनाला पांगी जो पत्थर लेख हैं, शिलालेख हैं, जो ललित वर्मन के समय मतलब ललित वर्मन का उल्लेख करते हैं, उसमें ललित वर्मन को किस नाम से पुकारा गया है या किस नाम से उनका जिक्र किया गया है, तो है महाराज धीराज के नाम से, महाराज धीराज के नाम से। या इस तरह से भी क्वेश्चन आ सकता है कि देवरी कोठी और सैचुनाला पांगी से प्राप्त जो इधर शिलालेख मिले हैं वहाँ पर जो उनमें उल्लेख किया गया महाराजा धीराज के नाम से, वो चंबा के किस राजा को उल्लेख किया गया? ललित वर्मन का। तो एक बार हम ललित वर्मन दोबारा से पढ़ लेते हैं ताकि हमें कोई कंफ्यूजन ना रहे। ललित वर्मन के कार्यकाल के दो पत्थर लेख मिले हैं, ठीक है। देवरी कोठी जो 1160 में राणा नागपाल ने बनवाया है, देवरी कोठी 1160 में राणा नागपाल ने बनवाया है। और दूसरा जो पत्थर लेख मिला है वो है सैचुनाला पांगी 1170 में राणा लुद्रपाल ने बनाया है। तो ये ललित वर्मन के कार्यकाल में दो पत्थर लेख ये प्राप्त हुए हैं, ठीक है। अब जिससे पता चलता है कि जो तिस्सा और पांगी क्षेत्र है उसके कार्यकाल में, ललित वर्मन के कार्यकाल में कहाँ थे? चंबा रियासत का ही भाग थे। तिस्सा और जो पांगी क्षेत्र हैं वो उसके कार्यकाल में चंबा का ही भाग थे। देवरी कोठी और सैचुनाला पांगी जो शिलालेख है उनसे पता चलता है। फिर उन्होंने बता दिया कि जो देवरी कोठी शिलालेख है वो 1160 ईस्वी में राणा नागपाल के द्वारा बनाया गया था और जो पांगी शिलालेख है मतलब सचुनाला, सैचुनाला या फिर पांगी जो शिलालेख है वो 1170 में ईस्वी में सलाही के पास, सलाही जो है उस जगह के पास राणा लुद्रपाल के द्वारा अंकित करवाया गया था, स्थापित करवाया गया था राणा लुद्रपाल के द्वारा 1170 में सैचुनाला पांगी जो शिलालेख है। इन दोनों शिलालेखों में ललित वर्मन को महाराज धीराज लिखा हुआ था। तो क्लियर हो गया। अब आगे हम पढ़ते हैं विजयवर्मन। तो विजयवर्मन ने मोहम्मद गोरी के ग्यारह सौ इक्यानवे, इलेवन नाइन्टी वन और इलेवन नाइन्टी टू के आक्रमणों का फ़ायदा उठाकर क्या किया था, इन्होंने जो जो मोहम्मद गोरी के आक्रमण थे इलेवन नाइन्टी वन और इलेवन नाइन्टी टू के आक्रमण का फ़ायदा उठाकर कश्मीर और लद्दाख के बहुत सारे क्षेत्रों पर कब्जा कर लिया था। किसने? विजयवर्मन ने। तो विजयवर्मन ने क्या किया है, मोहम्मद गोरी के 1191 और 1192 के आक्रमणों का फ़ायदा उठाकर कश्मीर और लद्दाख के बहुत से क्षेत्रों पर कब्जा किया था। तो विजयवर्मन राजा था मोहम्मद गोरी के आक्रमण के समय। डायरेक्टली क्वेश्चन बन सकता है कि जब मोहम्मद गोरी ने आक्रमण किया था 1191 1192 में, तो चंबा का राजा कौन था? विजयवर्मन। चंबा का राजा विजयवर्मन था मोहम्मद गोरी के टाइम। और मोहम्मद गोरी ने 1191 1192 में आक्रमण किया था, जिसका फायदा उठाकर विजयवर्मन ने क्या किया, कश्मीर और लद्दाख के बहुत से क्षेत्रों पर कब्जा कर लिया। नेक्स्ट राजा हुआ है गणेश वर्मन। तो गणेश वर्मन भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि गणेश वर्मन ने चंबा राज परिवार में सर्वप्रथम सिंह उपाधि का प्रयोग किया था। गणेश वर्मन ने क्या किया, चंबा राज परिवार में सर्वप्रथम सिंह जो उपाधि है उसका उपयोग किया था। सिंह उपाधि का उपयोग करने वाला चंबा राज परिवार का पहला राजा कौन था? गणेश वर्मन। अब देखिए इसके बाद जो भी राजा हुए उनके नाम के साथ सिंह भी आपको दिखेगा। तो जो प्रताप सिंह वर्मन हुए इन्होंने देखो प्रताप सिंह भी रखा और वर्मन भी रखा। तो जो प्रताप सिंह वर्मन है वो गणेश वर्मन की मृत्यु के बाद प्रताप सिंह वर्मन राज चंबा के राजा बना है और वह अकबर का समकालीन था। इंपॉर्टेंट पॉइंट, अकबर का समकालीन चंबा का राजा कौन है? प्रताप सिंह वर्मन। अकबर का समकालीन यहाँ पर चंबा का राजा कौन है? प्रताप सिंह वर्मन। अकबर का समकालीन चंबा का राजा कौन है? प्रताप सिंह वर्मन। अकबर का समकालीन चंबा का राजा प्रताप सिंह वर्मन है।
और ये गणेश वर्मन की मृत्यु के बाद प्रताप सिंह वर्मन चंबा का राजा बना, अकबर का समकालीन था। चंबा से रिहलू क्षेत्र टोडरमल द्वारा मुगलों को दिया गया। अब इसी के काल में प्रताप सिंह वर्मन के ही कार्यकाल में जो चंबा से रिहलू क्षेत्र है, वो टोडरमल द्वारा मुगलों को दिया गया। इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि चंबा से जो रिहलू क्षेत्र है, वो टोडरमल द्वारा मुगलों को किस राजा के काल में दिया गया था? राजा प्रताप सिंह वर्मन के कार्यकाल में। और यहाँ पर टोडरमल के द्वारा मुगलों को कौन सा क्षेत्र दिया गया था प्रताप सिंह वर्मन के कार्यकाल में? रिहलू क्षेत्र। तो रिहलू क्षेत्र यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि टोडरमल के द्वारा मुगलों को कौन सा क्षेत्र दिया गया था चंबा का? तो रिहलू क्षेत्र प्रताप सिंह वर्मन के कार्यकाल में। अगला पॉइंट है कि प्रताप सिंह वर्मन ने कांगड़ा के राजा चंद्रपाल को हराकर गुलेर को चंबा रियासत में मिला लिया था। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि कांगड़ा के किस राजा को हराया था प्रताप सिंह वर्मन ने? राजा चंद्रपाल को। प्रताप सिंह वर्मन ने कांगड़ा के राजा चंद्रपाल को हराया था और गुलेर को उससे छीनकर चंबा रियासत में मिला लिया था। प्रताप सिंह वर्मन ने, प्रताप सिंह वर्मन ने कांगड़ा के राजा चंद्रपाल को हराकर गुलेर को चंबा रियासत में मिला लिया था। कांगड़ा के राजा चंद्रपाल को हराकर गुलेर को चंबा रियासत में मिला लिया था। प्रताप सिंह वर्मन ने क्या किया? कांगड़ा के किस राजा को हराया? राजा चंद्रपाल को। और उसको हराकर जो गुलेर रियासत है उसको चंबा में मिला लिया था। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि कांगड़ा के राजा चंद्रपाल को हराया प्रताप सिंह वर्मन ने और गुलेर को अपनी रियासत में शामिल कर दिया, चंबा में मिला लिया। अगला बोला गया है कि राम, रामपति गणेश वर्मन और प्रताप सिंह वर्मन द्वारा का राजगुरु था। बोला गया है कि जो रामपति गणेश, सॉरी, रामपति गणेश वर्मन है वो और राजा प्रताप सिंह वर्मन का राजगुरु था। तो रामपति जो नाम है, जो वो इनसे पहले राजा हुए हैं गणेश वर्मन, उनका भी और प्रताप सिंह वर्मन का भी ये राजगुरु था। कौन? रामपति। रामपति नाम का राजगुरु है किसका? गणेश वर्मन का भी और राजा प्रताप सिंह वर्मन का भी। उसके कार्यकाल में जो मृकुला देवी की प्रतिमा उदयपुर मृकुल में स्थापित की गई थी। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि प्रताप सिंह वर्मन ही वो राजा हैं जिनके कार्यकाल में मृकुला देवी जो की प्रतिमा है उदयपुर मृकुल में स्थापित की गई थी। तो मृकुला देवी की प्रतिमा उदयपुर मृकुल में किस राजा के समय में स्थापित की गई थी? चंबा के राजा प्रताप सिंह वर्मन के समय में। तो उस समय चंबा का राजा कौन था जब जो मृकुला देवी है उनकी प्रतिमा उदयपुर मृकुल में स्थापित की गई थी? प्रताप सिंह वर्मन चंबा का राजा था जिस समय जो है उनके कार्यकाल में ही मृकुला देवी की प्रतिमा उदयपुर मृकुल में स्थापित की गई थी। इसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट राजा हुए हैं वो हैं बलभद्र। तो बलभद्र के बारे में दिया गया है कि बलभद्र और जनार्दन के बारे में हम इस पॉइंट में पढ़ेंगे। तो जो बलभद्र है वो बहुत दयालु और दानवीर राजा था, उसे बालीकर्ण के नाम से भी जाना जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि चंबा का कौन सा राजा था जिसको बालीकर्ण के नाम से जाना जाता था, तो वो बलभद्र था जिसको बालीकर्ण के नाम से जाना जाता था। उसका जो पुत्र था जनार्दन, वो उन्हें गद्दी से हटाकर स्वयं गद्दी पर बैठ गया। तो उसका पुत्र जो जनार्दन था, उसने इन्हीं जो दानवीर बालीकरण थे, जो जो बालीकरण थे, जो दानवीर बलभद्र जी, इनको ही हटा देता है वो और खुद गद्दी पर बैठ जाता है। जनार्दन के समय नूरपुर का राजा सूरजमल था। तो ये भी इंपॉर्टेंट है कि जब जनार्दन राजा बना उस समय नूरपुर का राजा कौन था? राजा सूरजमल। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि बाद में आगे चलकर जो इनके बीच में भी अच्छे संबंध नहीं दिखेंगे। तो जनार्दन के समय जो नूरपुर का राजा है सूरजमल, वो राजा था। नूरपुर का राजा कौन था? सूरजमल। अब जो मुगलों से बचकर ये उसकी रियासत में, अच्छा जो मतलब इन नूरपुर रियासत से आगे इनके रिलेशन अच्छे नहीं रहेंगे जनार्दन के, ठीक है। अभी राजा सूरजमल को तो ये थोड़ी टाइम शरण देंगे ना, लेकिन जो आगे इनका सूरजमल का भाई रहेगा जगत जगत सिंह नाम से, उनके साथ फिर इनके रिलेशन ख़राब रहेंगे। यहाँ पे सिर्फ नूरपुर रियासत के साथ इनके रिलेशन ख़राब रहेंगे, कहने का मतलब ये था मेरा। तो जनार्दन के समय जो नूरपुर का राजा है सूरजमल, वो मुगलों से बचकर उसकी रियासत में छुप जाता है। तो सूरजमल ये मुगलों से बचकर भाग रहा था, ठीक है। और जो सूरजमल के हम भागने का कारण कांगड़ा में पढ़ेंगे। वैसे यहाँ पर यही था कि पहले राजा सूरजमल मुगलों के साथ होता है और उनकी हेल्प करता है कि जो कांगड़ा का क्षेत्र जीतने में, लेकिन बाद में ये उनको धोखा दे देता है। और जो राजा सूरजमल है उसको फिर मुगल चाहते हैं कि विश्वासघात के बदले इसे पकड़ना चाहते हैं, लेकिन राजा सूरजमल जो है वो बचकर कहाँ जाता है? Chamba रियासत में आकर छुप जाता है। किसके टाइम में? जनार्दन के समय में ही, ठीक है। तो अभी जनार्दन के समय में ही जो राजा सूरजमल है यहाँ पर छुप गया है। उसके बाद सूरजमल के भाई जो जगत सिंह हैं को मुगलों द्वारा कांगड़ा किले का रक्षक बनाया जाता है, ठीक है। तो अभी जगत सिंह को कांगड़ा किले का रक्षक बनाते हैं और जो सूरजमल के बाद नूरपुर का राजा बनता है। तो ये क्या करते हैं, जो सूरजमल का भाई होता है राजा जगत सिंह, तो मुगल इसको बहुत ज़्यादा फेवर करते हैं। वैसे जगत सिंह भी बाद में क्या करता है, मुगलों के विरुद्ध विद्रोही करता है अपने बेटे के साथ मिलकर। लेकिन अभी यहाँ के लिए जो हमारे लिए इम्पोर्टेंट है वो है कि अब मुगल क्या करते हैं, जो जगत सिंह है उसको क्या करते हैं, कांगड़ा जो किला है उसका भी रक्षक बना देते हैं और साथ ही नूरपुर का राजा भी घोषित कर देते हैं। जहांगीर के 1622 के कांगड़ा भ्रमण के दौरान Chamba का राजा जनार्दन और उसका भाई जहांगीर से मिलने गए थे। तो जो ये मुगलों के साथ अपने रिलेशन भी अच्छे रखना चाहते थे, क्योंकि इनको ये भी डर था कि कहीं इस जो सूरजमल को इन्होंने शरण दी थी उससे कहीं मुगल नाराज़ ना हो गए हों। तो इसलिए जो जब कांगड़ा भ्रमण पर जहांगीर 1622 में आता है कांगड़ा भ्रमण पर, तो जो जनार्दन होता, होता है उसका भाई होता है एक बिसम्बर नाम से, तो वो दोनों मिलने, जनार्दन और उसका भाई बिसम्बर है वो जहांगीर से मिलने जाते हैं। Chamba के राजा जनार्दन और जगत सिंह के बीच, देखो अभी मैंने बताया था कि जगत सिंह जो है ये नूरपुर का राजा है, जगत सिंह जिसको सूरजमल की जगह बनाया गया है नूरपुर का राजा, और राजा जनार्दन Chamba का राजा, इनके बीच में बाद में युद्ध होगा, इसका नाम होगा धुलोक का युद्ध। तो धुलोक का युद्ध किन के बीच में हुआ था? ये Chamba और नूरपुर के बीच में हुआ था। Chamba का राजा कौन था? जनार्दन था।
और जो है नूरपुर का राजा कौन था? जगत सिंह था। तब उनके समय में धुलोक का युद्ध हुआ था, जिसमें क्या होता है कि जो ये जनार्दन है उसका भाई मर जाता है, जिसका नाम भिसंबर होता है। भिसंबर जनार्दन का भाई युद्ध में मारा गया। अब बाद में जो जगत सिंह है ये बहुत ज़्यादा चतुर होता है और ये क्या करता है कि जनार्दन को भी सोलह सौ तेईस ईस्वी में जगत सिंह ने क्या किया, धोखे से मरवा दिया। जनार्दन को भी क्या करता है, सोलह सौ तेईस में धोखे से मरवा देता है। अभी क्या करता है, जिस बलभद्र को, मतलब जनार्दन का जो पिता होता है बलभद्र, उसको वापस राजा तो बनाता है, बलभद्र को Chamba का पुनः राजा बनाता है, परंतु Chamba जो बीस बीस वर्ष तक फिर भी ना जगत सिंह के ही कब्जे में रहा, सिर्फ ये नाम मात्र का राजा बनाता है बलभद्र को, लेकिन बीस वर्षों तक तब भी जो Chamba है वो जगत सिंह, नूरपुर के राजा जगत सिंह के कब्जे में रहता है। जगत सिंह ने बलभद्र को एक चेतावनी दी थी कि पुत्र होने की स्थिति में उसकी हत्या कर करने का आदेश दिया था कि अगर बलभद्र का पुत्र होता है उसके पुत्र की हत्या कर दी जाएगी। तो बलभद्र को एक पृथ्वी सिंह नाम का पुत्र हुआ, जिसको नर्स दाई बाटलू बचाकर मंडी राजघराने तक पहुँच गई। तो बलभद्र को पुत्र भी होता है पृथ्वी सिंह नाम का, लेकिन इसको छुपाकर क्या किया जाता है, मंडी राजघराने तक पहुँचा दिया जाता है। अब जो ये पुत्र है उनके बलभद्र के पृथ्वी सिंह, ये बाद में ये भी एक इम्पोर्टेंट राजा होंगे Chamba के लिए। तो बोला गया है पृथ्वी सिंह के बारे में कि जगत सिंह ने शाहजहां के विरुद्ध सिक्सटीन फोर्टी वन में विद्रोह कर दिया। तो देखिए जगत सिंह हम जिसका जिक्र कर रहे थे कि सूरजमल की जगह नूरपुर का राजा जगत सिंह को बनाया गया था, तो ये क्या करते हैं, ये भी शाहजहां के विरुद्ध सिक्सटीन फोर्टी वन में विद्रोह कर देते हैं। तो इस मौके का फ़ायदा उठाकर पृथ्वी सिंह क्या करता है, मंडी और सुकेत की मदद से रोहतांग दर्रे पांगी चुरा को पार कर Chamba पहुँच जाता है। अब उन्हें पता है कि जो ये जगत सिंह था जो उनके राज्य का दुश्मन था एक तरीके से, जिसने अपना राज्य स्थापित किया हुआ था, अब उसके पास मुगलों का साथ तो है नहीं क्योंकि उसने विद्रोह कर दिया उनके विरुद्ध, तो वो इस मतलब मौके का फ़ायदा उठाकर वो क्या करता है, Chamba पहुँच जाता है। कौन? राजा पृथ्वी सिंह। और इन्होंने मंडी और सुकेत से सहायता भी ली थी इस दौरान Chamba पहुँचने के लिए। गुलेर के राजा मान सिंह जो जगत सिंह का शत्रु था, अब गुलेर का राजा मान सिंह भी जगत सिंह का शत्रु था, उसको भी ये पृथ्वी सिंह क्या करता है, अपनी मदद के लिए बुला लेता है कि अपनी मदद के लिए इसको भी राजी कर लेता है किसको, गुलेर के राजा मान सिंह को। गुलेर के राजा मान सिंह को जगत सिंह, जो जगत सिंह का शत्रु था, उसने भी पृथ्वी सिंह की मदद की। ठीक है, तो गुलेर का राजा आपको मान सिंह याद रखना है। साथ ही जो पृथ्वी सिंह ने बसोली के राजा संग्राम पाल को, इसको भी अपनी मदद के लिए अपनी टीम में शामिल कर लिया, और पर इसको इसने लालच दिया किसका, भले ही तहसील का। किसने बोला कि आप मदद कीजिए बसोली के राजा संग्राम पाल से और बदले में आपको भले ही तहसील जो है वो दे दी जाएगी। ठीक है, तो इस तरह से जो पृथ्वी सिंह है उसने दो राजाओं की मदद ली है अब कि जगत सिंह को हराने के लिए। वो दो राजाओं को अपने साथ शामिल करता है, गुलेर के राजा मान सिंह को। गुलेर के राजा मान सिंह को, ये तो ऑलरेडी किसका दुश्मन था, जगत सिंह का। नूरपुर के राजा जगत सिंह का दुश्मन था राजा मान सिंह, गुलेर का राजा मान सिंह। तो गुलेर का राजा मान सिंह जो ऑलरेडी दुश्मन होता है नूरपुर के राजा जगत सिंह का, वो पृथ्वी सिंह का साथ देने के लिए तैयार हो जाता है और जो बसोली का राजा होता है, राजा संग्राम पाल, वो भले तहसील के बदले में पृथ्वी सिंह का साथ देने के लिए तैयार हो जाता है। तो इस तरह से राजा मान सिंह, राजा संग्राम पाल और पृथ्वी सिंह की एक टीम बना लेते हैं, अपनी गठबंधन कर लेते हैं। पृथ्वी सिंह ने अपना राज्य पाने के बाद चुरहा और पांगी के राजाधिकारियों के लिए कोठियाँ बनाई। अब ये बाद में जो पृथ्वी सिंह है वो जगत सिंह को हरा देता है, अपने राज्य वापस ले लेता है। तो वो क्या करता है अपने बाद में जो चुरहा और पांगी में राजाधिकारियों के लिए कोठी बनाता है। तो कोठियाँ बनाता है कि जो मतलब इनके लिए रहने का स्थान बनाता है चुराहा और पांगी में अपने राजाधिकारियों के लिए। ठीक है, यहाँ से भी इम्पोर्टेंट था ये। उसके बाद बोला गया है कि पृथ्वी सिंह और संग्राम पाल, अब देखिए जो संग्राम पाल की जिसने हेल्प ली थी पृथ्वी सिंह ने, इनके बीच में बाद में क्या होता है, भले तहसील को लेकर विवाद हो जाता है। ठीक है, अब भले तहसील जो थी, पहले इन्होंने पृथ्वी सिंह ने वादा दिया, किया था कि संग्राम पाल को दे देंगे, उसी कारण भले तहसील को लेकर इनके बीच में विवाद हो जाता है, जिसको मुगलों ने सुलझाया। तो मुगल उस विवाद को सुलझाते हैं और भले को 1648 ईस्वी में Chamba को ही दे दिया गया। तो भले जो तहसील है उसको 1648 में किसको देते हैं, ये Chamba को ही दे देते हैं, मतलब पृथ्वी सिंह के पास ही रहती है भले तहसील 1648 ईस्वी में। पृथ्वी सिंह मुगल बादशाह शाहजहाँ का समकालीन था। तो पृथ्वी सिंह मुगल बादशाह शाहजहाँ का समकालीन था, हमने स्टार्टिंग में भी पढ़ा कि जगत सिंह ने शाहजहाँ के विरुद्ध विद्रोह किया था, उसका ही फायदा उठाया इसने। तो ऑब्वियसली ये भी शाहजहाँ के ही टाइम पीरियड में था पृथ्वी सिंह। ठीक है, शाहजहाँ का समकालीन था। उसने शाहजहाँ के शासनकाल में नौ बार दिल्ली की यात्रा की और रघुबीर की प्रतिमा शाहजहाँ द्वारा भेंट में प्राप्त की। तो इस तरह से भी क्वेश्चन आ सकता है कि Chamba का कौन सा राजा था जिसने शाहजहाँ के समय में नौ बार दिल्ली की यात्रा की और रघुबीर की प्रतिमा भी शाहजहाँ द्वारा भेंट में प्राप्त की, तो वो राजा था राजा पृथ्वी सिंह। तो राजा पृथ्वी सिंह ने नौ बार क्या है दिल्ली की यात्रा की और रघुबीर की प्रतिमा भी प्राप्त की थी। उसके बाद है Chamba में खजीनाग खजियार हिडिम्बा देवी जो मंदिर है महला में और सीताराम मंदिर Chamba का निर्माण पृथ्वी सिंह की जो नर्स दाई है बाटलू ने करवाया है और पृथ्वी सिंह के प्राणों की जिन्होंने रक्षा की थी। ठीक है, तो कौन कौन से मंदिर बनाए हैं इन्होंने? खजीनाग खजियार में खजीनाग मंदिर बनाया है Chamba के, खजीनाग खजियार में खजीनाग मंदिर बनाया है किसने? जो ना, ये नर्स बाटलू होते हैं उन्होंने, और इसको अपनी माता की तरह मानते थे। ये हिडिम्बा मंदिर महला, तो ये हिडिम्बा मंदिर जो Chamba में है, ये Chamba के महला में है। हिडिम्बा मंदिर महला वाला जो है ये नर्स बाटलू ने बनाया है। और सीताराम मंदिर भी Chamba में, ये तीन मंदिर जो है वो नर्स बाटलू के द्वारा बनाए गए हैं। खजीनाग खजियार, हिडिम्बा देवी मंदिर महला और सीताराम मंदिर Chamba. इनका निर्माण पृथ्वी सिंह की नर्स दाई बाटलू ने करवाया है, जिसने पृथ्वी सिंह के प्राणों की रक्षा की थी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट राजा हुए हैं राजा चतर सिंह। तो राजा चतर सिंह के बारे में देखते हैं।
राजा चतर सिंह ने बसोली पर आक्रमण कर वहाँ के राजा संग्रामपाल से भले जो परगना है वो जीत लिया था। तो भलई को लेकर इनके बीच में बड़ी लड़ाई रहती थी। तो चतर सिंह ने भी क्या किया था, बसोली राज्य पर आक्रमण आक्रमण किया था। बसोली का राजा उस समय भी संग्रामपाल था, तो बसोली के संग्रामपाल पर इसने आक्रमण किया, किसने, Chamba के राजा चतर सिंह ने, और जो भलई परगना है उसको जीत लिया था। ठीक है, तो Chamba के राजा चतर सिंह ने और बसोली के राजा संग्रामपाल पर आक्रमण कर उससे भलई परगना जीत लिया था। चतर सिंह ने औरंगजेब के 1678 ईस्वी में सभी हिंदू मंदिरों को नष्ट करने के आदेश को मानने से इनकार कर दिया था। उसके उल्टे उसने क्या किया, मंदिरों पर कलश चढ़ाए जो आज भी विद्यमान हैं। तो देखिए 1678 में जो औरंगजेब है, 1678 ईस्वी में क्या करता है औरंगजेब कि सभी हिंदू मंदिरों को गिराने का आदेश देता है, लेकिन चतर सिंह इसका विरोध करता है और बदले में क्या करता है, मंदिरों पर कलश चढ़वाता है और जो आज ही विद्यमान है। बोला गया है कि उसने अपने छोटे भाई शक्ति सिंह को औरंगजेब से मिलने भेजा, परंतु वह वह भी बजवाड़ा से वापस लौट आया। तो चतर सिंह क्या करता है, चतर सिंह ने अपने छोटे भाई शक्ति सिंह को भी औरंगजेब से मिलने भेजा था, लेकिन वो भी बजवाड़ा से वापस लौट आया था। तो चतर सिंह का भाई था शक्ति सिंह, जिसको औरंगजेब से मिलने भेजा गया था, शक्ति सिंह को भेजा गया था औरंगजेब से मिलने। चतर सिंह ने अपने भाई शक्ति सिंह को औरंगजेब से मिलने भेजा था, लेकिन वो वापस आ गया था। ठीक है, चतर सिंह ने गुलेर के राजा राज सिंह, बसोली के राजा धीरजपाल और जम्मू के कृपाल देव के साथ मिलकर पंजाब के सूबेदार मिर्जा रियाज बेग को हराया था। चतर सिंह बहुत ही ये भी बहादुर शासक था। इसने क्या किया चतर सिंह ने, गुलेर के राजा जो होते हैं राज सिंह, तो गुलेर के राजा राज सिंह, गुलेर के राजा कौन होता है, राज सिंह, और बसोली के राजा धीरजपाल और जम्मू के कृपाल देव के साथ मिलकर पंजाब के सूबेदार मिर्जा रियाज बेग को हराया था। तो चार लोग होते हैं एक टीम में, एक तो Chamba के राजा चतर सिंह हो गया, उसके बाद गुलेर का राजा कौन, राज सिंह, गुलेर का राजा राज सिंह, गुलेर का राजा राज सिंह, गुलेर का कौन सा राजा होता है, राज सिंह होता है। बसोली के राजा धीरजपाल, बसोली के राजा धीरजपाल, जम्मू के कृपाल देव, जम्मू के कृपाल देव, इनके साथ मिलकर पंजाब के राजा मिर्जा रियाज बेग को हराया। तो चतर सिंह ने गुलेर के राजा राज सिंह, बसोली के धीरजपाल और जम्मू के कृपाल देव के साथ मिलकर पंजाब के सूबेदार मिर्जा रियाज बेग को हराया। तो बोला गया है कि चतर सिंह ने गुलेर के राजा राज सिंह, बसोली के धीरजपाल और जम्मू के कृपाल देव के साथ मिलकर पंजाब के सूबेदार मिर्जा रियाज बेग को हराया था। तो यहाँ पर चार लोगों की टीम कौन कौन थी कि Chamba का राजा चतर सिंह था, गुलेर का राजा राज सिंह था और जम्मू का राजा जो था वो कृपाल देव था, बसोली का राजा धीरजपाल, बसोली का राजा धीरजपाल और जम्मू का राजा कृपाल देव, ये चार लोग थे। उन्होंने मिलकर पंजाब के सूबेदार मिर्जा रियाज बेग को हराया था।
नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट राजा हुआ है उनका नाम है उदय सिंह। तो उदय सिंह, उगर सिंह, दलेल सिंह ये सारे राजा हुए हैं। तो बोला गया है चतर सिंह के पुत्र उदय सिंह ने अपने चाचा वजीर जय सिंह की मृत्यु के बाद एक नाई की पुत्री के प्रेम में पड़कर Chamba के वजीर नियुक्त कर दिया था। तो यहाँ पर देखो जो चतर सिंह का पुत्र होता है उदय सिंह, तो उदय सिंह के लिए भी एक स्टोरी फेमस है कि उसने अपने चाचा वजीर जय सिंह की मृत्यु के बाद, उनके जब चाचा वजीर जो है जय सिंह, उनकी मृत्यु हो जाती है तो वजीर कोई नहीं है, जय सिंह की मृत्यु हो गई है ना, जो वजीर थे उनके चाचा जय सिंह, उनकी मृत्यु हो जाती है। तो उदय सिंह क्या करता है, एक नाई की पुत्री के प्रेम में पड़कर जो नाई होता है उससे ही वो अपने Chamba के वजीर नियुक्त कर देते हैं, ठीक है। तो उदय सिंह के बाद 1720 ईस्वी में जम्मू के राजा ध्रुवदेव की सहायता से उसका पुत्र उगर सिंह राजा बना। तो उदय सिंह की जब मृत्यु जाती है उसके बाद 1720 ईस्वी में क्या होता है, उदय सिंह की मृत्यु के बाद 1720 ईस्वी में जम्मू के राजा ध्रुवदेव की सहायता से, जम्मू का राजा जो ध्रुवदेव होता है उसकी सहायता से जो ये है उसका पुत्र उगर सिंह ये राजा बनता है। उगर सिंह जो है वो राजा बनता है। तो उदय सिंह के बाद कौन राजा बनेगा? उगर सिंह। लेकिन ये इसकी हेल्प कौन करेगा? जम्मू का राजा ध्रुवदेव। तो जम्मू का राजा ध्रुवदेव हेल्प करता है उगर सिंह की राजा बनने के लिए। उगर सिंह के बाद उसके चचेरा जो भाई है दलेल सिंह राजा बना, और उगर सिंह के बाद उसका चचेरा भाई दलेल सिंह राजा बना। उसके बाद हम पढ़ते हैं उम्मेद सिंह। उम्मेद सिंह के बारे में थोड़ा पढ़ेंगे। उम्मेद सिंह के बारे में लिखा है कि जो उम्मेद सिंह है उनके शासनकाल में Chamba राज्य मंडी की सीमा तक फैल गया। तो उम्मेद सिंह के शासनकाल में क्या हुआ कि जो Chamba राज्य है वो मंडी की सीमा तक फैल गया, मंडी की सीमा तक फैल गया। और उम्मेद सिंह का पुत्र जो राज सिंह है वो राजनगर में पैदा हुआ। जो उम्मेद सिंह का पुत्र है राज सिंह, वो कहाँ पैदा हुआ? राजनगर में पैदा हुआ। और जो हमने पढ़ा कि उम्मेद सिंह का जो पुत्र है राज सिंह वो राजनगर में पैदा हुआ। उम्मेद सिंह ने राजनगर में नाडा महल बनवाया। ये इंपॉर्टेंट है कि उम्मेद सिंह ने राजनगर में नाडा महल बनवाया है। तो नाडा महल राजनगर में किसने बनाया? उम्मेद सिंह ने। Chamba में नाडा महल किसने बनाया? उम्मेद सिंह ने। उम्मेद सिंह ने नाडा महल बनवाया है, ठीक है। उम्मेद सिंह ने राजनगर में जहाँ पर उनका बेटा राज सिंह पैदा हुआ है वहाँ पर उन्होंने नाडा महल बनाया है। रंग महल Chamba की नींव उम्मेद सिंह ने रखी है। तो रंग महल Chamba की नींव उम्मेद सिंह ने रखी है। यहाँ पर आपको जो मैंने लास्ट डिस्ट्रिक्ट में जो बिलासपुर में बताया था कि ये जो रंग महल है इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। जैसे रंग महल जो बिलासपुर में है हमने पढ़ा था वो राजा विजय चंद या विजय चंद ने बनाया था। विजय चंद ने 1900 ईस्वी में बनाया था रंग महल बिलासपुर का। अब यहाँ पर रंग महल Chamba की बात हो रही है, ये उम्मेद सिंह ने बनाया है, ठीक है। उम्मेद सिंह ने बनाया है Chamba का जो रंग महल है ये किसने बनाया है? उम्मेद सिंह ने। तो Chamba में रंग महल की नींव किसने रखी है? उम्मेद सिंह ने, ठीक है। और नाडा महल भी बनाया है उम्मेद सिंह ने Chamba में।
और उनकी मृत्यु के बाद जो रानी है उनके सती ना होने का आदेश छोड़ रखा था। तो बहुत इंपॉर्टेंट बात आती है इनके बारे में, उम्मीद सिंह के बारे में, कि उम्मीद सिंह ने क्या अपने रानियों के लिए क्या एक मैसेज छोड़ा था कि उनकी मृत्यु के बाद जो रानी है वो सती ना हो। तो ये आदेश छोड़ा था उन्होंने, अपनी मृत्यु के बाद रानी के सती ना होने का आदेश छोड़ा था। तो इस तरह से क्वेश्चन आ सकता है कि Chamba के किस राजा ने अपनी मृत्यु के बाद रानी के सती ना होने का आदेश छोड़ रखा था, वो है राजा उम्मीद सिंह। उम्मीद सिंह की 1764 ईस्वी में युद्ध के दौरान ज्वालामुखी में मृत्यु हुई थी। तो उम्मीद सिंह की मृत्यु कब हुई थी? 1764 ईस्वी में युद्ध के दौरान। 1764 ईस्वी में उम्मीद सिंह की मृत्यु युद्ध के दौरान हुई थी। इसके बाद हम आगे देखते हैं, जो उम्मीद सिंह का बेटा है राज सिंह, वो ये राजा बनेगा। तो इनके बारे में हम देखते हैं। बोला गया है कि जो राज सिंह है ने अपने पिता की मृत्यु के बाद नौ वर्ष की आयु में राजा बना। तो राज सिंह अपने पिता की मृत्यु के बाद नौ वर्ष की आयु में क्या है, राजा बना। घमंडचंद के ने पथियार को Chamba से छीन लिया। अब जब राज सिंह राजा बना है, उससे राजा तो बन गया, लेकिन अभी वो छोटी एज का है, नौ वर्ष की आयु में है ना, तो उसके आसपास ही क्या करता है, घमंडचंद मौके का फ़ायदा उठाकर पथियार को Chamba से छीन लेता है। तो घमंडचंद क्या करता है, राज सिंह के समय पथियार को Chamba से छीन लेता है। जब राज सिंह छोटा था तो घमंडचंद उसका फ़ायदा उठाकर पथियार को Chamba से छीन लेता है। परंतु रानी ने अब, क्योंकि हमने पढ़ा कि चतर सिंह ने, सॉरी उम्मीद सिंह ने ये ऑर्डर छोड़ रखे थे, ये आदेश छोड़ रखे थे उम्मीद सिंह ने कि उनकी रानी सती ना हो, तो उनकी रानी भी जिंदा है अभी राज सिंह के अधिकार के लिए लड़ने के लिए। तो रानी क्या करती है, जो रानी है वो जम्मू के राजा रणजीत सिंह से मदद मांगती है और पुनः जो पथियार है उसे वापस ले लेती है। तो हमने क्या पढ़ा कि जब राज सिंह राजा बनता है नौ वर्ष की आयु में, तो उसी दौरान जो घमंड चंद है वो कांगड़ा का राजा घमंड चंद ये क्या करता है, पथियार को Chamba से छीन लेता है। तो ये पथियार को Chamba से छीन तो लेता है, लेकिन रानी क्या करती है, जो उम्मीद सिंह की विधवा रानी होती है वो क्या करती है, रंजीत सिंह की मदद लेकर पुनः इस राज्य, अपने राज्य का जो हिस्सा होता है पथियार, उसको वापस ले लेती है। Chamba के राजा राज सिंह और कांगड़ा के राजा संसार चंद के बीच रहीलू क्षेत्र कब्जे को लेकर युद्ध हुआ था। बाद में देखो जब जैसे Chamba का राजा राज सिंह थोड़ा बड़ा हो जाता है और घमंड चंद का पुत्र जो संसार चंद है वो पावर में आ जाता है कांगड़ा से, तो मतलब कांगड़ा का राजा अब कौन है, संसार चंद है, और राज सिंह Chamba का राजा है उस समय। तो इन दोनों के बीच में रहीलू क्षेत्र के कब्जे को लेकर युद्ध हुआ। राज सिंह जो है को शाहपुर के पास 1794 ईस्वी में युद्ध के दौरान मृत्यु हो गई। तो जो राज सिंह है इनकी भी बाद में देखो 1794 में राज सिंह की 1794 में शाहपुर के पास 1794 में युद्ध के दौरान मृत्यु हो जाती है राज सिंह की। कब? 1794 की बात है कि 1794 में जो राज सिंह है इनकी मृत्यु हो जाएगी शाहपुर के पास। राज सिंह की 1794 में युद्ध के दौरान मृत्यु हो जाती है।
फिर बोला गया है कि निक्का रांझा छज्जू और हरकू जो हैं राज सिंह के दरबार के निपुण कलाकार थे। निक्का रांझा, छज्जू और हरकू राज सिंह के दरबार के जो निपुण कलाकार कौन कौन थे? निक्का रांझा, छज्जू और हरकू। निक्का रांझा, छज्जू और हरकू। निक्का राजा, छज्जू और जो हरकू हैं ये राज सिंह के दरबार के निपुण कलाकार थे। निक्का राजा, छज्जू और हरकू। राज सिंह की कब मृत्यु हुई है? 1794 में शाहपुर के पास जब युद्ध लड़ते हुए। फिर बोला गया है राज सिंह की मृत्यु जब 1794 में हुई है उसके बाद अजीत सिंह पुरबिया की तलवार, हाँ तो राज सिंह की मृत्यु 1794 में अजीत सिंह पुरबिया की तलवार सिर पर लगने से हुई थी। अजीत सिंह पुरबिया की तलवार सर पर लगने से और राज सिंह की मृत्यु 1794 में शाहपुर के पास हो गई थी। Chamba के राजा राज सिंह और कांगड़ा के राजा संसार चंद ने 1788 में शाहपुर में संधि की थी। 1788 में इन्होंने संधि भी की थी। जब बोला गया था कि इनके बीच में रेलू क्षेत्र को लेकर युद्ध हुआ था तो जो Chamba के राजा राज सिंह होते हैं और कांगड़ा के राजा संसार चंद, इनके बीच संधि जब हुई थी वो शाहपुर में, वो कब हुई थी? 1788 में। और 1794 में बाद में जब इनका फिर से युद्ध होता है तो उसमें उनकी मृत्यु हो जाती है शाहपुर में। 1794 में मृत्यु हो जाएगी। 1788 में मतलब इनके बीच संधि हुई थी किस किस के बीच में? राज सिंह और संसार चंद के बीच में। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आगे देखते हैं जीत सिंह के बारे में, Chamba के राजा जीत सिंह के बारे में। तो बोला गया है कि जो जीत सिंह है उनके समय Chamba का राजा जीत सिंह के समय Chamba राज्य ने नाथू वजीर को संसार चंद के खिलाफ युद्ध में सैनिकों के साथ भेजा। तो जीत सिंह के समय क्या है कि जो Chamba के राजा क्या करते हैं, जो जीत सिंह Chamba के राजा हैं वो क्या करते हैं, नाथू वजीर को संसार चंद के खिलाफ युद्ध में सैनिकों के साथ भेजते हैं। तो ये मतलब नाथू वजीर को भेजते हैं संसार चंद के खिलाफ सैनिकों के साथ। नाथू वजीर गोरखा अमर सिंह थापा बिलासपुर के महानचंद आदि के अधीन युद्ध लड़ने गया था। तो जीत सिंह इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि देखिए हमने पढ़ा था कि 1795 में जो है संसार चंद ने क्या किया था, बिलासपुर पर आक्रमण कर दिया था 1795 के आसपास, जो बिलासपुर पर आक्रमण करते संसार चंद। तो उसके बाद जो जीत सिंह ही अभी राजा चले चलेंगे तब से लेकर 1794 से लेकर अभी राज चल रहा है, तो 1803 में गोरखों को हेल्प के लिए बुला लिया था। तो अब जब अमर सिंह थापा जो गोरखा सेना के कमांडर थे, है ना, इनके हेड थे, और बिलासपुर के राजा महानचंद थे दूसरी साइड, है ना, ये भी इनके साथ ही थे। और यहाँ पर देखो संसार चंद के साथ इनकी तो Chamba वालों की तो दुश्मनी चल रही थी कि राज सिंह वगैरह के समय से, जब घमंड चंद ने भी इनके पथियार क्षेत्र को हथिया लिया था, फिर संसार चंद ने भी इनके साथ युद्ध किए। तो जीत सिंह क्या करते हैं यहाँ पर, ये भी इनका साथ देना चाहते हैं गोरखों का, बिलासपुर के महानचंद का, तो इसलिए क्या करते हैं नाथू वजीर के अधीन कुछ सैनिकों को भेजते हैं, ठीक है, किससे युद्ध में लड़ने के लिए, संसार चंद के खिलाफ भेजते हैं, ठीक है। उसके बाद बोला गया है कि नेक्स्ट राजा जो हैं चढ़त सिंह हुए हैं।
नेक्स्ट राजा कौन हुआ है? Chamba के इंपॉर्टेंट चढ़त सिंह। चढ़त सिंह छह वर्ष की आयु में राजा बना। नाथू वजीर राजकाज दिखता था। अभी नाथू वजीर इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। अभी देखो पहले सेना के साथ गया है उनका प्रमुख बनकर, फिर नाथू वजीर जो है ये चढ़त सिंह के जब ये छोटे थे तो उनके टाइम में राजकाज देख रहा है। रानी शारदा जो चढ़त सिंह की माँ होती है, मतलब जीत सिंह की जो वाइफ है रानी शारदा और चढ़त सिंह की जो मदर हैं, इन्होंने एटीन ट्वेंटी फाइव ईस्वी में राधा कृष्ण मंदिर की स्थापना की है। रानी शारदा ने, चढ़त सिंह की मदर ने क्या किया है, राधा कृष्ण मंदिर की स्थापना की है। चढ़त सिंह की मदर रानी शारदा ने राधा कृष्ण मंदिर की स्थापना की है। पद्दर के राजाधिकारी रत्नू ने 1820-22 में जास्कर पर आक्रमण कर उसे Chamba का भाग बनाया था। तो पद्दर का राजाधिकारी होता है रत्नू। पद्दर का राजाधिकारी का नाम क्या है? रत्नू। वो क्या करता है, 1820-25 में जास्कर पर आक्रमण कर उसे Chamba का भाग बनाता है। तो पद्दर का राजाधिकारी रत्नू 1820 से 25 के बीच में जास्कर पर आक्रमण कर उसे Chamba का भाग बनाता है। इसके बाद है कि 1838 में नाथू वजीर की मृत्यु के बाद वजीर भागा Chamba का वजीर नियुक्त किया गया। तो जो ये नाथू वजीर है ये भी इंपॉर्टेंट है और वजीर भागा भी जो बाद में है ये भी Chamba में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। तो नाथू वजीर की मृत्यु के बाद वजीर भागा क्या है, Chamba के वजीर नियुक्त किए गए। 1839 में विग्ने और जनरल कनिंघम ने Chamba की यात्रा की। इंपॉर्टेंट है कि 1839 में विग्ने और जनरल कनिंघम ने Chamba की यात्रा की। तो विग्ने और जनरल कनिंघम ने Chamba की यात्रा कब की है? 1839 में। 1839 में विग्ने और कनिंघम ने Chamba की यात्रा की। 1839 में विग्ने और कनिंघम ने Chamba की यात्रा की है 1839 में। चढ़त सिंह की 42 वर्ष की आयु में 1844 में मृत्यु हो गई। विग्ने Chamba आने वाला प्रथम यूरोपियन था। विग्ने क्या है? Chamba आने वाला प्रथम यूरोपियन था। तो प्रथम यूरोपियन कौन था Chamba आने वाला? विग्ने। तो विग्ने के लिए बोला गया है कि ये Chamba आने वाला प्रथम यूरोपियन था। विग्ने Chamba आने वाला प्रथम यूरोपियन था। और जैसे 1844 में जब चढ़त सिंह की मृत्यु हो गई, तो यहाँ पर एक चीज़ पॉइंट इंपॉर्टेंट है ध्यान रखने लायक कि चढ़त सिंह की मृत्यु के समय, चरहट भी बोला जाता है ना, चढ़त सिंह भी बोला जाता है, तो इनकी मृत्यु के समय आखिरी बार जो है सती प्रथा का पालन किया गया था। आगे दिया भी गया है कि जो है Chamba में अंतिम बार जो सती प्रथा का पालन 1844 में चढ़त सिंह की मृत्यु के समय किया गया था। तो जो चढ़त सिंह है 1844 में इनकी मृत्यु जाती है और आखिरी बार जो है Chamba में जो सती प्रथा है इसका पालन भी चढ़त सिंह के समय में ही किया गया था। ठीक है, तो यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है कि चढ़त सिंह के समय में 1844 में जब उनकी मृत्यु होती है, आखिरी बार सती प्रथा का पालन किया गया। और इनके समय में जो इनकी मदर होती है रानी शारदा, वो 1825 में राधा कृष्ण मंदिर का निर्माण करती हैं। 1839 में विग्ने और जनरल कनिंघम Chamba की यात्रा करते हैं। 1839 में विग्ने और जनरल कनिंघम Chamba की यात्रा करते हैं और विग्ने Chamba आने वाला प्रथम यूरोपियन था। जो विग्ने था वो Chamba आने वाला प्रथम यूरोपियन था। इसके साथ ही हमने पढ़ा कि नाथू वजीर की मृत्यु हो जाती है और वजीर भागा क्या बनते हैं, वजीर बन जाते हैं। वजीर भागा का हम आगे देखेंगे अगर कुछ इसमें दिया हुआ इम्पोर्टेंट जो इनका रोल था। इसके बाद हम देखते हैं श्री सिंह के बारे में। ये श्री सिंह बहुत इंपॉर्टेंट राजा हुए हैं Chamba के। तो बोला गया है कि 1844 में अब जैसे चढ़त सिंह की मृत्यु होती है तो श्री सिंह राजा बन जाते हैं। चढ़त सिंह की मृत्यु के बाद उनका सबसे बड़ा जो पुत्र है श्री सिंह, वो पाँच वर्ष की आयु में गद्दी पर बैठा। तो उनकी आयु सिर्फ पाँच वर्ष थी जब ये गद्दी पर बैठे थे। श्री सिंह की जो माँ है कटोच राजकुमारी, श्री सिंह की माँ कटोच राजकुमारी अपने मंत्री वजीर भागा की सहायता से सारे कार्यभार चलाती थी। तो जो श्री सिंह की मदर हैं कटोच की राजकुमारी होती हैं ये, और ये वजीर भागा की सहायता से, जैसे हमने पढ़ा कि वजीर भागा ये वजीर बन चुका था, इसकी सहायता से राज्य का कार्यभार चलाते हैं। लक्कड़ शाह जो है, नारायण शाह भी बोला जाता है, ब्राह्मण श्री सिंह के समय प्रशासन पर नियंत्रण किए हुए था और उसकी अपनी मुद्रा लक्कड़ शाही भी चलाई। तो ये लक्कड़ शाह जो ब्राह्मण है या नारायण शाह जो ब्राह्मण है, ये भी श्री सिंह के टाइम में बहुत इंपॉर्टेंट है। तो लक्कड़ शाह ब्राह्मण या नारायण शाह जो ब्राह्मण हैं वो श्री सिंह के समय प्रकाश प्रशासन पर नियंत्रण रखे हुए था और इन्होंने अपनी मुद्रा कौन सी चलाई थी, लक्कड़ शाही एक मुद्रा भी चलाई थी। तो लक्कड़ शाही मुद्रा चलाई है लक्कड़ शाह ब्राह्मण, और या फिर इसको नारायण शाह के नाम से जाना जाता है। ये किसके समय में था, कौन से राजा के समय, ये श्री सिंह के समय में था। इसके बाद जो है बोला गया है कि उसकी साहू घाटी के बेलज में हत्या कर दी गई। अब लक्कड़ शाह ब्राह्मण की हत्या कर दी गई कहाँ पर, साहू घाटी के बेलज में। साहू घाटी के बेलज में लक्कड़ शाह ब्राह्मण या नारायण शाह ब्राह्मण की हत्या कर दी गई थी, जो श्री सिंह के टाइम में था। फिर बोला गया कि अंग्रेज सिख युद्ध के बाद 9 मार्च 1846 को संधि द्वारा व्यास और सतलुज के बीच का क्षेत्र अंग्रेजों को मिल गया। तो अब देखो क्या होता है कि अब 1844 में श्री सिंह राजा बने हैं, तो 1846 में क्या है कि अंग्रेज और सिखों के युद्ध के बाद 9 मार्च 1846 को क्या हुआ, संधि हुई है। अंग्रेज और सिखों का युद्ध समाप्त हुआ और 1846 में संधि हुई। अब इन इसमें अंग्रेजों ने एक इनके अधीन क्या है, सतलुज से व्यास के बीच का सारा क्षेत्र आ चुका था, अंग्रेजों को मिल चुका था। सतलुज से व्यास के बीच का सारा क्षेत्र अंग्रेजों को मिल चुका था, किससे, सिखों से। तो सिखों से सतलुज से व्यास का के बीच का क्षेत्र किसको मिल चुका था, अंग्रेजों को। किस संधि के द्वारा, 9 मार्च 1846 को जो संधि हुई थी उसके द्वारा।
बोला गया है कि इसके बाद 16 मार्च 1846 को एक और संधि द्वारा रावी और सिंधु नदी के बीच के क्षेत्र जम्मू के राजा गुलाब सिंह को देने का फैसला किया हुआ, जिसमें चंबा ने विरोध किया क्योंकि वह भी इस क्षेत्र में आता था। अब देखिए एक और क्या संधि करने जा रहे थे अंग्रेज, ये है जम्मू के राजा गुलाब सिंह के साथ जो संधि करने जा रहे थे वो उन्होंने देखिए पहले तो उन्होंने 9 मार्च 1846 को सिखों के साथ संधि की। सिखों के साथ संधि में सिखों ने क्या ब्यास से सतलुज के बीच का जो भाग है वो किसको दे दिया, अंग्रेजों को दे दिया। अब इसके बाद 16 मार्च 1846 को एक और संधि हुई जो रावी और सिंधु के नदी के बीच के क्षेत्र को लेकर होती है जम्मू के राजा गुलाब सिंह के साथ। तो जो 16 मार्च 1846 को संधि हो रही है वो किसके बीच में हो रही है, अंग्रेजों और जम्मू के राजा गुलाब सिंह के बीच में। अंग्रेजों और जम्मू के राजा गुलाब सिंह के बीच में जो संधि हो रही है, नेक्स्ट, ठीक है, नेक्स्ट संधि कब हो रही है, अंग्रेजों और जम्मू के राजा गुलाब सिंह के बीच में 16 मार्च 1846 को। तो जो अंग्रेजों और गुलाब सिंह के बीच में जो संधि हो रही है वो किस एरिया से रिलेटेड थी, वो रावी से लेकर सिंधु नदी के बीच का जो क्षेत्र है, रावी और सिंधु नदी के बीच का जो क्षेत्र है उसको लेकर थी। रावी और सिंधु के बीच का जो क्षेत्र है उसको लेकर थी ये संधि जो अंग्रेजों और जम्मू के राजा गुलाब सिंह के बीच में थी। अब ये चंबा के लिए इम्पोर्टेंट इसलिए है कि रावी से लेकर सिंधु का जो क्षेत्र आता है उसमें ही चंबा राज्य भी आता था। तो रावी से लेकर जो सिंधु का क्षेत्र है उसमें ही चंबा राज्य भी आता था। तो जब अंग्रेज गुलाब सिंह के साथ संधि कर रहे थे, जम्मू के राजा गुलाब सिंह के साथ, तो वो क्या कर रहे थे कि जो रावी से लेकर सिंधु नदी के बीच का जो भी क्षेत्र है, रावी और सिंधु नदी के बीच का क्षेत्र, वो सारा का सारा राजा गुलाब सिंह को दे रहे थे। ठीक है, अब जब राजा गुलाब सिंह को सारा क्षेत्र दे रहे थे तो उसके अकॉर्डिंग तो चंबा भी राजा गुलाब सिंह का हो जाएगा, चंबा भी किसका हो जाएगा, जम्मू के राजा गुलाब सिंह का। लेकिन जो मैंने बताया था कि वजीर भागा का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है यहाँ पर, तो वजीर भागा क्या करते हैं, उनके प्रयासों से क्या होता है, सर हेनरी लॉरेंस ने चंबा की स्वतंत्रता बनाए रखी और बदले में भद्रवाह क्षेत्र गुलाब सिंह को दे दिया गया। अब यहाँ पर क्या होता है, वजीर भागा बहुत प्रयास करते हैं, उसके बाद क्या, बाद में लास्ट में क्या रिजल्ट निकल कर आता है कि सर जो हेनरी लॉरेंस होता है, सर हेनरी लॉरेंस, इनको वो मना लेते हैं वजीर भागा के प्रयासों से। सर हेनरी लॉरेंस ने क्या किया, अब चंबा की जो स्वतंत्रता है वो बनाए रखी। सर हेनरी लॉरेंस ने क्या किया, चंबा की स्वतंत्रता बनाए रखी और बदले में जो भद्रवाह क्षेत्र है, जो भद्रवाह क्षेत्र होता है चंबा से लेकर वो ही सिर्फ वो क्षेत्र देते हैं वो गुलाब सिंह को। और इस तरह से जो भद्रवाह क्षेत्र है वो चंबा से निकल कर किस में शामिल कर देते हैं, वो जम्मू में चल जाता है गुलाब सिंह के अंडर। ठीक है, जब राजा गुलाब सिंह के समय में और चंबा के राजा श्री सिंह के समय में क्या होता है कि पूरे चंबा को नहीं मिलाया जाता, किसमें, गुलाब सिंह के क्षेत्र में गुलाब सिंह को पूरे चंबा नहीं मिलता, लेकिन जो भद्रवाह क्षेत्र है वो राजा गुलाब सिंह को मिल जाता है। और ये भी जो कंसेशन मिला है ये भी वजीर भागा की वजह से मिला है कि वजीर भागा हेनरी लॉरेंस को बना लेता है और सर हेनरी लॉरेंस क्या करते हैं, चंबा की स्वतंत्रता बनाए रखते हैं और बोलते हैं कि आप सिर्फ भद्रवाह जो क्षेत्र है वो गुलाब सिंह को दे दीजिए। तो इस तरह से जो भद्रवाह क्षेत्र है वो गुलाब सिंह को मिल जाता है।
और जम्मू का पार्ट बन जाता है। चंबा अंग्रेज, अंग्रेजी शासन के आधिपत्य में आ गया, तो जो चंबा है वो किसके अंग्रेजी शासन के आधिपत्य में ही रह गया, ठीक है। तो चंबा किसके अधीन है? अंग्रेजी शासन के आधिपत्य में है। और ये बारह हजार वार्षिक राजकर लगाया गया, इस पर बारह हजार रुपये वार्षिक राज्य कर पर लगाया गया है चंबा पे। फिर 6 अप्रैल 1848 को अंग्रेजों ने श्री सिंह को सनद प्रदान की, जिसके द्वारा चंबा को उसी उसे पीढ़ी दर पीढ़ी के लिए प्रदान कर दिया गया। अब 6 अप्रैल 1848 को इम्पोर्टेंट है कि 6 अप्रैल 1848 को अभी क्या करेंगे कि 6 अप्रैल 1848 को अंग्रेजों को ने श्री सिंह को सनद दे दी है 6 अप्रैल 1848 को, 1848 में। मतलब यहाँ से ये भी इम्पोर्टेंट है कि जैसे हम लोग देखते हैं ज़्यादातर जो सनद है वो 1815 के आसपास मिली हैं, जो क्योंकि उस वक्त 1815 के आसपास जो है उन्होंने गोरखों से जो क्षेत्र जीते थे उनको बांट दिया था। लेकिन जो चंबा को सनद मिली है वो कब मिली है? 1848 में। तो चंबा के राजा श्री सिंह को सनद मिली है 1848 में। और उसके बाद जो है चंबा को उसकी पीढ़ी दर पीढ़ी के लिए प्रदान कर दिया गया। इस सनद में संतानहीन राजा के भाई को उत्तराधिकारी बनाने का प्रावधान था। तो यहाँ पर सनद में वैसे नॉर्मली ये होता है कि अगर राजा का कोई उत्तराधिकारी नहीं है तो जो वो उनका राज्य है वो अंग्रेजों के अधीन आ जाता है। लेकिन इस सनद में ये भी लिखा था कि अगर राजा संतानहीन भी होता है अगर चंबा का, तो उसके भाई को उत्तराधिकारी बनाने का प्रावधान था इसमें, ठीक है। और वर्ष 1862 में सनद में राजा को गोद लेने का अधिकार भी दे दिया गया। अब इसी सनद में जो 1848 में सनद साइन की गई थी श्री सिंह और अंग्रेजों के बीच में, उसमें देखो पहले तो ये अधिकार था कि अगर आपका उत्तराधिकारी नहीं है तो राजा का जो भाई है उसको राजा बनाया, उत्तराधिकारी बनाया जा सकता है। लेकिन 1862 में इसमें एक और चीज़ ऐड कर दी गई कि अगर राजा का कोई उत्तराधिकारी नहीं है तो वो गोद लेने का अधिकार भी उसको प्रदान किया गया था। 1857 में देखिए क्या किया गया है कि 1857 के विद्रोह में श्री सिंह ने अंग्रेजों का साथ दिया। अब जब अंग्रेज इनको श्री सिंह को इतनी फैसिलिटी दे रहे हैं कि आपका अगर संतान नहीं है तो आपका जो भाई है वो उत्तराधिकारी बन जाएगा, अगर उसको भी नहीं बनाना चाहते तो आप गोद लेने का भी उनको राइट दे दिया था 1862 में। तो इसके बदले में श्री सिंह ने क्या किया, 1857 में अंग्रेजों का भरपूर साथ दिया, ठीक है, जिसके बाद इनको 1862 में सनद में गोद लेने का अधिकार भी दिया गया था इनको खुश करने के लिए। तो 1857 में देखो श्री सिंह ने अंग्रेजों का साथ दिया, उसने मियाँ अवतार सिंह के अधीन डलहौजी में अंग्रेजों की सहायता के लिए सेना भेजी। यहाँ से भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है कि श्री सिंह ने जो अंग्रेजों की हेल्प के लिए जो सेना भेजी थी वो किसके अंडर भेजी थी? मियाँ अवतार सिंह के अधीन। मियाँ अवतार सिंह के अधीन भेजी है श्री सिंह ने, मियाँ अवतार सिंह के अधीन डलहौजी में भेजी है अंग्रेजों की सहायता के लिए सेना। कहाँ भेजी है? डलहौजी में। किसके अधीन भेजी है? मियाँ अवतार सिंह के अधीन। और किसने भेजी है? श्री सिंह ने, ठीक है, सेना भेजी है अंग्रेजों की हेल्प के लिए। उसके बाद बोला गया है कि वजीर भागा ने 1854 में सेवानिवृत्त हो गया। तो वजीर भागा भी जिसने इतना इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है वो भी क्या है, सेवानिवृत्त हो गया।
उसका स्थान अब किसने लिया है? वजीर बिल्लू ने ले लिया। वर्ष 1863 में श्री सिंह के प्रशासन में मदद के लिए मेजर ब्लेयर रीड को चंबा का प्रबंधक सुपरिटेंडेंट नियुक्त किया गया। यहाँ से भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर अंग्रेजों के द्वारा पहली बार ऐसा किया गया है चंबा रियासत के लिए कि प्रबंधक या फिर सुपरिटेंडेंट नियुक्त किया गया है। तो 1863 में, वर्ष 1863 में क्या किया गया है? चंबा के जो राजा हैं श्री सिंह के प्रशासन में मदद के लिए मेजर ब्लेयर रीड को चंबा का प्रबंधक या सुपरिटेंडेंट नियुक्त किया गया है। 1863 में किसको प्रबंधक और सुपरिटेंडेंट नियुक्त किया गया है? मेजर ब्लेयर रीड को 1863 में श्री सिंह की हेल्प के लिए। इसके बाद बोला गया है कि जो मेजर ब्लेयर रीड ने कई सुधार किए हैं, तो मेजर ब्लेयर रीड ने क्या है, कई सुधार किए हैं जिसमें जिसे राज्य की आय 1870 तक एक लाख तिहत्तर हज़ार हो गई थी। अब देखो इन्होंने मेजर ब्लेयर रीड ने बहुत सारे सुधार किए हैं जिससे कि 1870 तक क्या है, राज्य की आय जो बढ़कर है वो एक लाख तिहत्तर हज़ार, one lakh seventy three thousand हो गई है। मेजर ब्लेयर रीड ने पीडब्ल्यूडी विभाग स्थापित कर चंबा का दुर्गम क्षेत्र से जोड़ा। यहाँ पर, यहाँ पे ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि मेजर जो ब्लेयर रीड थे उसने पीडब्ल्यूडी, पीडब्ल्यूडी विभाग जो है वो स्थापित किया था, ठीक है, और चंबा को दुर्गम क्षेत्रों से जोड़ा था। तो चंबा में पीडब्ल्यूडी विभाग किसने स्थापित किया था? मेजर ब्लेयर रीड ने। मेजर ब्लेयर रीड ने चंबा में जो है पीडब्ल्यूडी विभाग स्थापित किया था, ठीक है। मेजर ब्लेयर रीड ने चंबा में पीडब्ल्यूडी विभाग जो है वो स्थापित किया था। चंबा और खजियार में डाक बंगले और राजा के लिए जो है यहाँ पर जदरी घाट में अठारह सौ सत्तर इकहत्तर में एक महल बनवाया गया। तो यहाँ पर उन्होंने बोला है कि जो डाक बंगले वो स्थापित किए गए थे, डाक बंगले कहाँ स्थापित किए गए थे? चंबा और खजियार में डाक बंगले, चंबा और खजियार में क्या है, डाक बंगले स्थापित किए गए थे। और साथ ही बोला गया है कि यहाँ पर जंद्री घाट में अठारह सौ सत्तर इकहत्तर में क्या है, एक महल बनवाया गया राजा के लिए। चंबा में 1863 में एक डाकघर खोला गया। तो चंबा में 1863 में ही जिस साल मेजर ब्लेयर रीड को अपॉइंट किया गया था उसी साल 1863 में एक डाकघर खोला गया। चंबा में एक स्कूल खोला गया, चंबा में एक स्कूल भी खोला गया। वर्ष 1864 में चंबा की वन संपदा निन्यानवे वर्ष के लिए पट्टे पर अंग्रेजों को दे दी गई, जिससे बाईस हज़ार रुपये वार्षिक आय होने लगी। तो यहाँ पर भी बाईस हज़ार रुपये वार्षिक आय कैसे बढ़ाई इन्होंने कि 1864 में इन्होंने क्या किया है, 1864 में चंबा की जो वन संपदा है, मतलब चंबा के जो वन है सारे के सारे, 1864 में वो निन्यानवे वर्ष की लीज के लिए, ठीक है, पट्टे पर या लीज पर अंग्रेजों को दे दिए गए और उससे बाईस हज़ार रुपये वार्षिक आय होने लगी है। तो कब दिए गए हैं लीज पर चंबा के सारे वन? 1864 में, 1864 में, 1864 में सारे जो लीज पर दे दिए गए वन कितने वर्षों के लिए? निन्यानवे वर्षों के लिए, 99 ईयर्स के लिए, और उससे बाईस हज़ार रुपये की आय होने लगी।
1866 में Chamba में एक अस्पताल खोला गया। वर्ष अठारह सौ सत्तर ईस्वी में बत्तीस वर्ष की आयु में श्री सिंह की मृत्यु हो गई। तो बहुत कम एज में बत्तीस वर्ष की आयु में श्री सिंह की मृत्यु हो जाती है 1870 में। श्री सिंह का कोई पुत्र नहीं था। अतः 1848 में सनद द्वारा छोटे भाई गोपाल सिंह को, तो इनका कोई पुत्र नहीं था, तो 1848 में देखो क्या किया गया कि इनका जो भाई होता है, छोटा भाई गोपाल सिंह, इनको राजा बनाया जाता है। 1870 में मेजर ब्लेयर रीड ने गद्दी पर बैठाया। तो मेजर ब्लेयर रीड जिनको सुपरिटेंडेंट नियुक्त किया गया था, मेजर ब्लेयर रीड ने क्या किया है, 1863 में जिनको सुपरिटेंडेंट नियुक्त किया, प्रबंधक नियुक्त किया गया था, उन्हीं मेजर रीड ने उनके छोटे भाई गोपाल सिंह को गद्दी पर बिठवाया। गोपाल सिंह जो हैं अब वो राजा बन चुके हैं श्री सिंह के बाद, ठीक है, क्योंकि श्री सिंह की कोई संतान नहीं है तो उनके भाई, जैसा कि सनद में लिखा गया था, उनके भाई को राजा बनाया गया। इसका देखते हैं गोपाल सिंह। तो गोपाल सिंह से रिलेटेड इंपॉर्टेंट चीज़ें देखते हैं। बोला गया है कि श्री सिंह का भाई गोपाल सिंह गद्दी पर बैठा, उसने शहर की सुंदरता बढ़ाने के लिए कई काम किए। तो गोपाल सिंह ने जो 1870 में गद्दी पर बैठे थे, उन्होंने सबसे बड़ा काम क्या किया कि शहर की सुंदरता को बढ़ाने के लिए उन्होंने बहुत काम किए हैं। उसी कार्यकाल में 1871 में लॉर्ड मेयो Chamba आए थे। तो गोपाल सिंह के कार्यकाल में ही 1871 में लॉर्ड मेयो Chamba आए थे। तो गोपाल सिंह के कार्यकाल में कब? 1871 में लॉर्ड मेयो Chamba आए। तो गोपाल सिंह के कार्यकाल में कब? वर्ष 1871 में 1871 में लॉर्ड मेयो Chamba आए थे। गोपाल सिंह के कार्यकाल में वर्ष 1871 में लॉर्ड मेयो Chamba आए थे। गोपाल सिंह की को गद्दी से हटाकर 1873 ईस्वी में उसके बड़े भाई श्याम सिंह को राजा बनाया गया। तो अब बाद में क्या करेंगे, देखो इनके टाइम में एक तो सबसे इंपॉर्टेंट घटना ये है कि 1871 में गोपाल सिंह 1870 में राजा बना और 1871 में गोपाल सिंह के टाइम में लॉर्ड मेयो है Chamba आए हैं, जो लॉर्ड मेयो Chamba आए हैं 1871 में गोपाल सिंह के टाइम पीरियड में। फिर गोपाल सिंह को बाद में गद्दी से हटा दिया जाता है और 1873 में उसके बेटे श्याम सिंह को राजा बनाया जाता है। तो गोपाल सिंह के बेटे श्याम सिंह को राजा बनाया जाता है। श्याम सिंह 1873 ईस्वी में राजा बनाए। तो श्याम सिंह को सात वर्ष की आयु में अमृतसर के कमिश्नर जनरल रेनल टाइलर जो टाइलर है, ने Chamba आकर 17 अक्टूबर 1873 को गद्दी पर बिठाया। तो श्याम सिंह को सात वर्ष की आयु में राजा बनाया गया और किसके द्वारा? अमृतसर के जो कमिश्नर होते हैं जनरल रेनल टाइलर, रेनल टाइलर जो होते हैं अमृतसर के कमिश्नर जनरल रेनल टाइलर क्या करते हैं, श्याम सिंह को Chamba आकर 17 अक्टूबर 1873 में गद्दी पर बिठाते हैं। तो श्याम सिंह को गद्दी पर किसने बिठाया? अमृतसर के कमिश्नर जनरल रेनल टाइलर ने। अमृतसर के कमिश्नर जनरल रेनल टाइलर ने Chamba आकर श्याम सिंह को गद्दी पर बिठाया है। श्याम सिंह के समय कर्नल जो ब्लेयर रीड हैं वो 1874 से 1877 तक, तो ब्लेयर रीड का 1874 से 1877 तक तो कर्नल ब्लेयर रीड ही रहे हैं जो सुपरिटेंडेंट रहे हैं। फिर आर टी वर्नी बने हैं 1877 से 78। फिर कप्तान जो कप्तान हैं कैप्टन C H T Marshall C H T Marshall ये 1879 से 1885 तक C H T Marshall superintendent रहे। तो श्याम सिंह ने अपने कार्यकाल में तीन सुपरिटेंडेंट देखे हैं। एक तो है कर्नल ब्लेयर रीड, फिर है आर टी बर्नी, फिर है C H T Marshall. C H T Marshall देखो बहुत लंबे टाइम पीरियड के लिए रहे हैं ये। एट मतलब इनके कंपैरिजन में, बाकी के कंपैरिजन में, जैसे आर टी बर्नी के कंपैरिजन में हम लोग देखें तो C H T Marshall eighteen seventy nine से 1888 तक ये सुपरिटेंडेंट रहे। मियाँ अवतार सिंह 1873 से 78, गोविंद चंद 1885 से 98 तथा मियाँ भूरी सिंह 1890 से 1904 दीवान वजीर थे। तो ये वजीर रहे हैं, यानी कि श्याम सिंह के टाइम में मियाँ अवतार सिंह भी वजीर रहे हैं, गोविंद चंद वजीर रहे हैं, फिर मियाँ भूरी सिंह भी वजीर या दीवान रहे हैं। श्याम सिंह के समय general Ranald Taylor 1873, sir Henry Davis lieutenant governor Punjab 1874, viceroy Lord Curzon, lady Curzon उन्नीस सौ इन उन्नीस सौ ईस्वी में और sir Macbeth Young lieutenant governor Punjab 1901 में Chamba की यात्रा की। तो इन्होंने Chamba की यात्रा की है। इसमें से इंपॉर्टेंट जो है वो है लॉर्ड कर्जन और लेडी कर्जन जो उन्नीस सौ ईस्वी में आए हैं। श्याम सिंह के समय लॉर्ड और लेडी कर्जन जो उन्नीस सौ ईस्वी में आए हैं, ये इंपॉर्टेंट है। श्याम सिंह के समय में ही लॉर्ड कर्जन और लेडी कर्जन Chamba आए थे भ्रमण के लिए उन्नीस सौ ईस्वी में, ठीक है। और रेनल टेलर अगर याद रखना चाहें तो 1873 में जनरल रेनल टेलर भी आए हैं। इसके बाद बोला गया है कि श्याम सिंह ने 1876 में इंपीरियल दरबार तथा 1877 में दिल्ली दरबार में भाग लिया। तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है इनसे रिलेटेड कि जो श्याम सिंह उन्होंने 1876 में 1876 में क्या किया है इन्होंने दिल्ली दरबार में और सॉरी 1876 में इंपीरियल दरबार में और 1877 में इन्होंने किसमें हिस्सा लिया है, 1877 में लिया है इन्होंने दिल्ली दरबार में। 1876 में इंपीरियल दरबार में श्याम सिंह ने हिस्सा लिया, 1876 में इंपीरियल दरबार में श्याम सिंह ने हिस्सा लिया है और 1877 में दिल्ली दरबार में हिस्सा लिया है। कर्नल रीड ने 1876 में पहली बार Chamba लैंड रेवेन्यू सेटलमेंट भूमि बंदोबस्त करवाया। तो कर्नल रीड की अगर हम लोग बात करें तो कर्नल रीड ने क्या किया है, देखिए कि 1876 में कर्नल रीड ने 1876 में पहली बार Chamba में लैंड रेवेन्यू सेटलमेंट भूमि बंदोबस्त कराया। कर्नल रीड ने कब, किस वर्ष, 1876 में कर्नल रीड ने 1876 में पहली बार Chamba में लैंड रेवेन्यू सेटलमेंट भूमि बंदोबस्त कराया। तो इस तरह से क्वेश्चन आ सकता है कि पहली बार Chamba में लैंड रेवेन्यू सेटलमेंट जो है भूमि बंदोबस्त कब कराया गया, 1876 में, 1876 में कराया गया। और किसने कराया, कर्नल रीड ने कराया है। वर्ष 1894 में पंजाब सरकार ने वनों की आय का दो तिहाई जो Chamba को देने का फैसला किया। तो वर्ष 1894 में पंजाब सरकार ने वनों की आय का टू थर्ड जो भाग है वो Chamba को देने का फैसला किया है। वर्ष 1878 में जॉन हैरी को श्याम सिंह का शिक्षक नियुक्त किया गया। तो श्याम सिंह का शिक्षक कब नियुक्त किया गया? 1878 में जॉन हैरी को श्याम सिंह का शिक्षक नियुक्त किया गया है। चंबा के महल में दरबार हॉल को सी एस टी मार्शल के नाम पर जोड़ा गया। तो चंबा के महल में जो दरबार हॉल है उसको सी एस टी मार्शल के नाम पर जोड़ा गया। वर्ष 1880 में चंबा में हाप्स की खेती शुरू हुई। ये भी इंपॉर्टेंट है कि 1880 में चंबा में हॉप्स की खेती शुरू हुई वर्ष 1880 में। चंबा में क्या है, हॉप्स की खेती कब शुरू हुई है? 1880 ईस्वी में। 1880 ईस्वी में चंबा में हॉप्स की खेती शुरू हुई है। 1880 ईस्वी में चंबा में हॉप्स की खेती शुरू हुई है। सर चार्ल्स एटकिंसन ने 1883 में चंबा की यात्रा की। सर चार्ल्स एटकिंसन ने 1883 में चंबा की यात्रा की। वर्ष 1887 में चंबा डाक विभाग को भारतीय डाक तार विभाग से जोड़ा गया। तो 1887 में क्या है, चंबा जो डाक विभाग है उसको भारतीय डाक तार विभाग से जोड़ा गया। 1881 में तिस्सा में एक डिस्पेंसरी खोली गई। तो हमने पढ़ा कि सर जो चार्ल्स एटकिंसन है उसने 1883 में चंबा की यात्रा की। वर्ष 1887 में चंबा डाक विभाग को भारतीय डाक तार विभाग से जोड़ा गया। 1881 में तिस्सा में एक डिस्पेंसरी खोली गई। तो तिस्सा में एक डिस्पेंसरी 1881 में खोली गई। आगे देखते हैं, बोला गया है कि 1875 में कर्नल रीड अस्पताल को तोड़कर 1891 में 40 बिस्तरों का श्याम सिंह अस्पताल बनाया गया। तो जो कर्नल रीड अस्पताल था उसको 1875 में 1875 में तोड़कर, और कब तोड़ा गया? कर्नल रीड का अस्पताल 1875 में, कर्नल रीड अस्पताल 1875 में तोड़ दिया गया। और उसके बदले में क्या है, जो 1891 में 40 बिस्तरों का श्याम सिंह अस्पताल बनाया गया। तो श्याम सिंह अस्पताल कब बना है? 1891 में। श्याम सिंह अस्पताल कब बना है? 1891 में श्याम सिंह अस्पताल बना है। 1891 में श्याम सिंह अस्पताल बना है। और किसकी जगह? कर्नल रीड के अस्पताल की जगह। और कर्नल रीड का जो अस्पताल है वो कब तोड़ा गया था? 1875 में। फिर बोला गया है कि रावी नदी पर शीतला पुल जो 1894 ईस्वी में बाढ़ से टूट गया था, उसकी जगह 1895 में लोहे का सस्पेंशन पुल बनाया गया। तो रावी नदी पर शीतला पुल था, रावी नदी पर जो शीतला पुल था वो 1894 में बाढ़ से टूट गया था, जिसकी जगह पर 1895 में लोहे का सस्पेंशन पुल बनाया गया। ये भी श्याम सिंह के टाइम में हुआ है। फिर बोला गया है कि 1895 में भटियात में विद्रोह हुआ था। श्याम सिंह के समय में 1895 में भटियात में विद्रोह हुआ था। श्याम सिंह के समय में 1895 में 1895 में भटियात में विद्रोह हुआ था। तो 1895 में भटियात में विद्रोह जब हुआ था उसमें चंबा का राजा कौन था? राजा श्याम सिंह। चंबा का राजा श्याम सिंह था जब 1895 में भटियात में विद्रोह हुआ था। श्याम सिंह के छोटे भाई मियाँ भूरी सिंह को 1898 में वजीर बनाया गया। तो श्याम सिंह का छोटा भाई कौन था? मियाँ भूरी सिंह, उसको 1898 में वजीर बनाया गया। 1902 में श्याम सिंह बीमार पड़ गया। अब 1902 में क्या होता है, श्याम सिंह बीमार पड़ जाते हैं और वर्ष 1904 में भूरी सिंह को चंबा का राजा बना दिया गया। तो 1902 में श्याम सिंह बीमार पड़ गए। फिर 1904 में क्या किया है, भूरी सिंह को चंबा का राजा बनाया गया।
नेक्स्ट जो हमारे राजा हैं Chamba के, वो हैं राजा भूरी सिंह। तो राजा भूरी सिंह जो हैं वो Chamba के राजा हैं। तो 1904 ईस्वी में राजा भूरी सिंह Chamba के राजा बने हैं। 12 अक्टूबर 1904 को पंजाब के लेफ्टिनेंट सर चार्ल्स रिवाज ने भूरी सिंह को गद्दी पर बिठाया। तो चार्ल्स रिवाज थे जिन्होंने भूरी सिंह को गद्दी पर बिठाने का रिवाज पूरा किया है। चार्ल्स रिवाज ने राजा भूरी सिंह को गद्दी पर बिठाया है। भूरी सिंह अपने भाई श्याम सिंह के समय सात वर्ष तक दीवान वजीर रहे हैं। जब श्याम सिंह राजा थे तो उस समय जो भूरी सिंह हैं वो सात वर्ष तक दीवान या वजीर रहे हैं। 1906 में उनको के सी I S मतलब नाइटहुड की उपाधि प्रदान की गई। 1906 में उनको के सी I S की उपाधि प्रदान की गई, किसे? राजा भूरी सिंह को। और वर्ष 1908 की अगर हम बात करें तो बोला गया है कि 1908 में सरकार ने वनों के पाँच वर्ष के लिए Chamba को वापस दे दिया। तो 1908 में सरकार ने वनों को पाँच वर्ष के लिए Chamba को वापस दे दिया। भूरी सिंह के समय 1908 में क्या किया गया, सरकार ने जो निन्यानवे वर्षों के लिए पट्टे पर वन लिए थे, कब? 1864 में। 1864 में Chamba के जो वन लिए गए थे निन्यानवे वर्षों के लिए, ठीक है, उसको वापस कब किया गया? भूरी सिंह के समय में पाँच वर्षों के लिए दिया गया था। 1908 में भूरी सिंह म्यूजियम डॉक्टर फोगल के नेतृत्व में खोला गया। इंपॉर्टेंट है, देखो ये क्वेश्चन तो बहुत बार पूछा जा चुका है कि भूरी सिंह म्यूजियम कहाँ है, Chamba में है, कब खोला गया? तो 1908 में खोला गया, लेकिन किसके नेतृत्व में खोला गया, यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। डॉक्टर फोगल के नेतृत्व में खोला गया था, डॉक्टर फोगल के नेतृत्व में खोला गया था, डॉक्टर फोगल के नेतृत्व में भूरी सिंह म्यूजियम 1908 में Chamba में खोला गया। जो साल नदी है वहाँ पर 1910 में एक बिजली घर का निर्माण कर Chamba शहर को बिजली प्रदान की गई। तो साल नदी पर है जो ये बिजली घर, जिसमें जहाँ से इन्होंने साल नदी पर बिजली घर का निर्माण किया है। साल नदी का नाम है, जहाँ पर 1910 में 1910 में क्या है, एक बिजली घर का निर्माण कर Chamba शहर को बिजली प्रदान की गई है। तो साल नदी पर बना है बिजली घर 1910 में, जिससे Chamba शहर को बिजली मिल रही है। उनके समय में सड़कों को सुधारा गया, जो भूरी सिंह है उनके समय में क्या है, सड़कों को सुधारा गया, डाक बंगले बनवाए गए। उसके बाद है वर्ष 1905 में मिडिल स्कूल को हाई स्कूल बना दिया गया, जो मिडिल स्कूल था उसको 1905 में हाई स्कूल बना दिया गया। Chamba में पुस्तकालय खोला गया, जिस और बोला गया कि राजा भूरी सिंह ने प्रथम विश्व युद्ध में अंग्रेजों की सहायता की थी। अच्छा, यहाँ पर एक तो पुस्तकालय खोल दिया, फिर बताया गया है कि राजा भूरी सिंह ने प्रथम विश्व युद्ध में अंग्रेजों की सहायता की। तो Chamba के किस राजा ने प्रथम विश्व युद्ध में अंग्रेजों की सहायता की थी? राजा भूरी सिंह। आप इनका टाइम पीरियड अगर ध्यान से देखें तो 1904 में शुरू हुआ है और अभी चल रहा है, तो तब अभी 1919 तक चलेगा जब तक इनकी मृत्यु नहीं हो जाएगी। तो राजा भूरी सिंह ने प्रथम विश्व युद्ध के समय 1914 से 18 तक अंग्रेजों की सहायता की थी। तो राजा भूरी सिंह आगे बताया ही गया कि 1919 में इनकी मृत्यु हो गई, जिसके बाद टिक्का राम सिंह जो हैं वो Chamba के राजा बने। इसके बाद जो टिक्का राम सिंह है वो Chamba के राजा बनेंगे।
आगे देखते हैं हम टीका राम सिंह के बारे में, राजा राम सिंह। तो बोला गया है कि जो राम सिंह हैं वो पंजाब के गवर्नर एडवर्ड मैकलेगन ने मार्च 1920 में इनको गद्दी पर बिठाया है। तो एडवर्ड मैकलेगन ने उनको 1920 में गद्दी पर बिठाया। राजा राम सिंह को राजकाज प्रशिक्षण देने हेतु मिस्टर ई एम एटकिंसन को नियुक्त किया गया था। तो इनको जो प्रशिक्षण देने हेतु किसको नियुक्त किया गया था? ई एम एटकिंसन। एटकिंसन जो है, ई एम एटकिंसन इनको नियुक्त किया गया था राजा राम सिंह को प्रशिक्षण देने हेतु। फिर बोला गया है कि राजा ने Chamba में पंद्रह स्कूल खोले, तो राजा राम सिंह ने Chamba में पंद्रह स्कूल खोले। राजा राम सिंह ने अपने भाई केसरी सिंह को अपना वजीर नियुक्त किया, तो राजा राम सिंह ने अपना वजीर राजा ये मियाँ जो केसरी सिंह है राजा के भाई, इनको नियुक्त किया है। मियाँ केसरी सिंह को अपना वजीर नियुक्त किया है राजा राम सिंह ने। फिर बोला है Chamba नूरपुर रोड भरमौर, जो Chamba भरमौर सड़क है बीस मील तक, कियानी के पास रावी नदी पर अस्थायी पुल का निर्माण, मल निकास व्यवस्था, पीने के पानी की आपूर्ति के लिए टैंक निर्माण जैसे कार्य राम सिंह के कार्यकाल में हुए हैं। मतलब इन्होंने जो Chamba है उसकी विकास के लिए बहुत काम किए हैं। वर्ष 1935 में राजा राम सिंह की लाहौर में 45 वर्ष की आयु में मृत्यु हो गई, जिसके बाद उनका बेटा लक्ष्मण सिंह 11 वर्ष की आयु में राजा बना। तो राम सिंह की मृत्यु हो जाती है और लक्ष्मण सिंह फिर राजा बनते हैं। Chamba राज्य की आय जो है वर्ष 1935 तक 9 लाख रुपए वार्षिक हो गई थी। तो 1935 की अगर हम बात करें तो Chamba की आय 9 लाख वार्षिक तक पहुँच चुकी थी, 9 लाख रुपए वार्षिक पहुँच चुकी थी। Chamba का लास्ट राजा हुआ है राजा लक्ष्मण सिंह। तो जो राजा लक्ष्मण सिंह है वो 1935 में Chamba का अंतिम राजा बना। Chamba रियासत 15 अप्रैल 1948 को हिमाचल प्रदेश का हिस्सा बनी। तो Chamba का लास्ट राजा का नाम इंपॉर्टेंट है कि कम राजा बने हैं, तो राजा लक्ष्मण सिंह थे वो राजा बने थे और 1935 में अंतिम राजा बने हैं और 1948 में फिर Chamba जो है हिमाचल प्रदेश का हिस्सा बन जाएगा। देखते हैं आगे कि मेले, मंदिर, कला एवं संस्कृति के बारे में। फिर बोला गया है कि मंदिर और मेले, तो भरमौर में 84 मंदिरों का समूह है। मेले और मंदिर में देखें अगर हम तो भरमौर में 84 मंदिरों का समूह है। मिंजर मेला, मिंजर मेला साहिल वर्मन द्वारा शुरू किया गया था। जो मिंजर मेला है वो साहिल वर्मन द्वारा शुरू किया गया था। मिंजर का अर्थ होता है मक्की का सीटा जिसे रावी नदी में बहाया जाता है। तो मिंजर मेला किसके द्वारा शुरू किया गया था? साहिल वर्मन के द्वारा। मिंजर मेला साहिल वर्मन के द्वारा शुरू किया गया था। मिंजर मेला साहिल वर्मन के द्वारा शुरू किया गया था। मक्की, इसका अर्थ होता है मिंजर का अर्थ मक्की का सीटा रावी नदी में बहा जाता है, जिसमें Chamba के लक्ष्मी नारायण मंदिर, लक्ष्मी नारायण मंदिर में पूजा की जाती है। तो मिंजर मेले में क्या करते हैं, जो Chamba का लक्ष्मी नारायण मंदिर है उसमें पूजा की जाती है। Chamba के लक्ष्मी नारायण मंदिर में पूजा की जाती है।
साहिल वर्मन के द्वारा मिंजर मेला शुरू किया गया है। मिंजर का अर्थ क्या है? मक्की का सीटा रावी नदी में बहाया जाता है और कौन से मंदिर में पूजा की जाती है? लक्ष्मी नारायण मंदिर में पूजा की जाती है। इस मेले के जो है को राजा प्रताप सिंह वर्मन द्वारा कांगड़ा के राजा पर विजय के प्रतीक प्रतीक के रूप में भी मनाया जाता है। तो ऐसे मतलब माना जाता है कि जो राजा प्रताप सिंह वर्मन है, जब उन्होंने कांगड़ा के शासक पर विजय प्राप्त की थी तो उसके प्रतीक के रूप में भी इसे मनाया जाता है मिंजर मेले को, जो रा, राजा प्रताप सिंह वर्मन के द्वारा कांगड़ा के शासक पर विजय के रूप में के प्रतीक के रूप में मनाया जाता है। यह मेला अगस्त महीने में Chamba के चौगान मंदिर में लगता है। तो कब लगता है मिंजर मेला? अगस्त में। तो मिंजर मेला कब लगता है? अगस्त में। साहिल वर्मन द्वारा शुरू किया गया है मिंजर मेला और अगस्त में लगता है, अगस्त में लगता है। और नावी रावी नदी में जो मक्की का सीटा जिसे बोलते हैं उसे बहाया जाता है और लक्ष्मी नारायण मंदिर में पूजा की जाती है। प्रताप सिंह वर्मन को कांगड़ा के राज्य राज्य पर मतलब कांगड़ा के शासक पर विजय का प्रतीक भी इसे माना गया है। फिर है सुही मेला। सुही मेला हम अच्छे से पढ़ चुके हैं कि साहिल वर्मन द्वारा शुरू किया गया है और अप्रैल मंथ में लगता है, महिला और बच्चों के लिए मनाया जाता है ये वाला। और जो मेला है, साहिल वर्मन की जो पत्नी है रानी नैना देवी या नैना देवी जो है, उन्होंने पानी की आपूर्ति के लिए बलिदान दिया था। इसके प्रतीक के रूप में ही ये मेला बनाया जाता है। तो साहिल वर्मन ने शुरू किया है। इंपॉर्टेंट अगर देखना चाहें तो ये है कि अप्रैल में लगता है। मिंजर कब लगता था? अगस्त में। मिंजर लगता था अगस्त में। और जो है सुही मेला लगता है अप्रैल में। सुही मेला लगता है अप्रैल में। मिंजर लगता था अगस्त में और सुही लगता है अप्रैल में। फिर हम कुछ यात्राएँ देखें अगर कि जो Chamba में यात्राएँ जो यात्राएँ हैं वो हैं फूल यात्रा पांगी के किलाड़ में, में अक्टूबर में के महीने में होती है। इंपॉर्टेंट है कि फूल यात्रा कहाँ होती है? पांगी के किलाड़ में। और कब होती है? अक्टूबर के महीने में। फूल यात्रा पांगी के किलाड़ में अक्टूबर के महीने में होती है। फूल यात्रा कब होती है? अक्टूबर में। और कहाँ? पांगी के किलाड़ में। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है यहाँ से कि जो फूल यात्रा है, Chamba की फूल यात्रा वो किस स्थान पर होती है? वो पांगी के किलाड़ में होती है। और किस मंथ में होती है? अक्टूबर में। तो फूल यात्रा पांगी के किलाड़ में अक्टूबर के महीने में होती है। छतराड़ी यात्रा कब होती है? सितंबर में। छतराड़ी यात्रा कब होती है? सितंबर में। छतराड़ी यात्रा सितंबर। छतराड़ी यात्रा सितंबर में होती है। भरमौर यात्रा कहाँ होती है? अगस्त में। भरमौर यात्रा अगस्त में। छतराड़ी यात्रा सितंबर में, भरमौर यात्रा अगस्त में होती है। फिर बोला गया मणिमहेश यात्रा अगस्त सितंबर में होती है। मणिमहेश यात्रा अगस्त सितंबर में होती है। पहले हमने फूल यात्रा पढ़ा है। फूल यात्रा कब होती है? ये पांगी के किलाड़ में अक्टूबर में होती है। पांगी के किलाड़ में अक्टूबर में। फूल यात्रा पांगी के किलाड़ में अक्टूबर में। छतराड़ी यात्रा सितंबर में। छतराड़ी यात्रा सितंबर में। छतराड़ी यात्रा सितंबर में। भरमौर यात्रा अगस्त में। भरमौर यात्रा अगस्त में। भरमौर यात्रा अगस्त में। मणिमहेश यात्रा अगस्त सितंबर में। फिर बोला गया है नवाला जो है वो मेला गद्दी जनजाति द्वारा मनाया जाता है, शिव की पूजा की जाती है। जो नवाला मेला है गद्दी जनजाति द्वारा मनाया जाता है। नवाला मेला गद्दी जनजाति द्वारा बनाया जाता है जिसमें शिव की पूजा की जाती है। तो अभी हमने देखा था जैसे अगर हम मंथ वाइज देखें ना तो भरमौर यात्रा देखो अगस्त में होती है। भरमौर यात्रा अगस्त, अगस्त क्या आता है? सितंबर। सितंबर में छतराड़ी होती है, सितंबर में छतराड़ी और अक्टूबर में होती है फूल यात्रा।
ठीक है, तो अगस्त, सितंबर, अक्टूबर के लाइन वाइज दिया गया है। तो अगर अगस्त में देखें तो भरमौर यात्रा, अगस्त में भरमौर यात्रा है। छतराड़ी में की यात्रा है सितंबर में, सितंबर में छतराड़ी यात्रा है। अगस्त में भरमौर यात्रा, सितंबर में छतराड़ी यात्रा और अक्टूबर में फूल यात्रा, अक्टूबर में फूल यात्रा। और अगस्त सितंबर अगर दोनों मंथ में देखें, अगस्त या सितंबर में मणिमहेश यात्रा चलती है। अगस्त में कौन सी यात्रा है? भरमौर यात्रा। अगस्त में भरमौर यात्रा, सितंबर में छतराड़ी यात्रा, अक्टूबर में फूल यात्रा और अगस्त सितंबर में मणिमहेश यात्रा। और जो नवाला मेला है वो गद्दी जनजाति द्वारा मनाया जाता है। नवाला मेला गद्दी जनजाति द्वारा मनाया जाता है, जिसमें शिव की पूजा की जाती है। कला, चंबा की जो रुमाल कला है वो सबसे अधिक प्रसिद्ध है। चंबा की अगर रुमाल कला की बात करें तो बहुत फेमस है ये। चंबा शैली की चित्रकला का उदय उदय सिंह के समय में हुआ है। तो चंबा की अगर हम लोग जो चित्रकला का उदय माने तो वो कब हुआ है? राजा उदय सिंह के समय में। राजा उदय सिंह इंपॉर्टेंट है कि राजा उदय सिंह के समय में चंबा की जो कला है उसका चित्रकला का विकास माना जाता है। गुलेर से चंबा आए निक्कू, छज्जू, हरकू इस शैली के प्रमुख कलाकार थे। हमने राज सिंह के समय में पढ़ा था कि जो राज सिंह है उनके समय में निक्का, छज्जू, हरकू ये है, ये गुलेर से चंबा आए थे जो चित्रकार थे। तो गुलेर से चंबा आए थे कौन? निक्कू, जो निक्कू, छज्जू, हरकू, तो ये आए हैं। और फिर बोला है चंबा की जो रंग महल है, चंडी, लक्ष्मी नारायण मंदिर इसी शैली में बने हैं। तो बोला गया है कि चंबा के जो रंग महल हैं, चंडी, लक्ष्मी नारायण मंदिर इसी शैली में बने हैं। फिर नेक्स्ट है लोक नृत्य झांझर और नाटी। झांझर और नाटी जो है यहाँ के फेमस जो है फेमस लोक नृत्य हैं। किसके? चंबा के फेमस लोक नृत्य झांझर और नाटी। गीत है कुंजू चंचलो, रुजमू फुल्लू, रुंझू फुल्लू, रुंझू फुलमू, रुंझू फुलमू, कुंजू चंचलो, रुंझू फुलमू, भुक्कू गद्दी। तो गीत कौन कौन से हैं चंबा के फेमस? कुंजू चंचलो, रुंझू फुलमू और भुक्कू गद्दी। नवोदय स्कूल सरोल में है, केंद्रीय विद्यालय सुरंगानी और करिया में। फिर भाषा चंबियाली, भटियाती, चुराही, पंगवाली और भरमौरी बोली जाती है। कौन कौन सी भाषाएं? चंबियाली, भटियाती, चुराही, पंगवाली और भरमौरी। झांझरनाटी लोक नृत्य है। गीत कुंजू चंचलो, रंजू फुलमू और भुक्कू गद्दी नवोदय स्कूल सरोल में है, केंद्रीय विद्यालय सुरंगानी और करिया में है। उसके अलावा जो किताबें हैं चंबा से रिलेटेड वह है मुक्त मुख्तसर तारीख़ रियासत चंबा गरीब खान की बुक है। मुख्तसर तारीख़ रियासत चंबा, मुख्तसर तारीख़ रियासत चंबा गरीब खान की पुस्तक है। और एंटिक्स ऑफ चंबा स्टेट है B D B C Chhabra की। एंटिक्स ऑफ चंबा स्टेट ये बुक है किसकी? बीसी छाबड़ा की। बीसी छाबड़ा की बुक है एंटिक्स ऑफ चंबा स्टेट। और मुख्तसर तारीख़ रियासत चंबा है गरीब खान की। मुख्तसर तारीख़ रियासत चंबा गरीब खान की बुक है। Antiques of Chamba state book है बीसी छाबड़ा की। बीसी छाबड़ा की बुक कौन सी है? Antiques of Chamba state BC Chhabra. आगे देखते हैं इसके बाद जो अर्थव्यवस्था दिया गया है और ये जन जनांकीय आंकड़े ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, हम सीधा क्वेश्चंस पर आते हैं।
तो देखिए जो क्वेश्चंस में क्या क्या दिया गया। 1920 ईस्वी में Chamba शहर की स्थापना किसने की थी? तो साहिल वर्मन ने की थी 1920 में Chamba शहर की स्थापना साहिल वर्मन ने की है। यहाँ पे शहर की बात हो रही है तो नो सॉरी नौ सौ बीस ईस्वी में नौ सौ बीस ईस्वी में Chamba शहर की स्थापना साहिल वर्मन ने की थी। Chamba रियासत का अंतिम शासक कौन है? लक्ष्मण सिंह। तो जो Chamba का है अंतिम शासक लक्ष्मण सिंह था, ठीक है। और हमने अभी पढ़ा 920 ईस्वी में Chamba शहर की स्थापना किसने की है? साहिल वर्मन ने, और अंतिम शासक है लक्ष्मण सिंह। योगी चरपटनाथ का संबंध किससे था? Chamba से था। और ये किसके गुरु थे? साहिल वर्मन के गुरु थे। फिर है Chamba के राजा साहिल वर्मन किसके नाम पर Chamba शहर का नाम रखा था? अपनी बेटी चंपावती के नाम पर। फिर बोला गया है कि हिमाचल प्रदेश में जो भूरी सिंह म्यूजियम की स्थापना कब हुई है? 1908 में। किसके प्रयासों से? डॉक्टर फोगल के प्रयासों से। Chamba रियासत के किस शासक ने सर्वप्रथम वर्मन उपाधि का प्रयोग किया था? आदित्य वर्मन ने सर्वप्रथम वर्मन उपाधि का प्रयोग किया था। 1857 के स्वतंत्रता संग्राम में Chamba का राजा श्री सिंह ब्रिटिश सरकार के साथ मतलब राजभक्त था उनका, तो रा, उनका साथ दिया था उसने। उस अपने किस वजीर को के साथ डलहौजी में सैनिक भेजे थे? तो मियाँ अवतार सिंह के साथ उन्होंने अपने सैनिक भेजे थे। किस सम्राट के शासनकाल में Chamba पेंटिंग को संरक्षण मिला? तो राजा राज सिंह, जिसे हमने पढ़ा था निक्का, छज्जू, हरकू, ये सब जो है राज सिंह के समय में आए थे। तो जो राज सिंह के समय में Chamba पेंटिंग को संरक्षण मिला है, यहाँ पर किस आ, मतलब उनके शासनकाल में संरक्षण मिला है, राजा राज सिंह के काल में Chamba पेंटिंग को संरक्षण मिला है। Chamba के किस राजा ने औरंगजेब के मंदिर तोड़ने के फरमान को मानने से इनकार कर दिया था? चतर सिंह ने इनकार कर दिया था। नाइन सॉरी सिक्सटीन सेवेंटी एट की बात है, सिक्सटीन सेवेंटी एट में उन्होंने मंदिरों को तोड़ने के फरमान को मना कर दिया था। हिमाचल प्रदेश के किस शहर ने हाल ही में, तो इन्होंने ये पहले का क्वेश्चन है 2010 का, तो उसमें बोला गया कि Chamba ने 1000 वर्ष पूरे कर लिए थे। प्राचीन समय में Chamba रियासत की राजधानी कहती ब्रह्मपुर थी, जब इसको निर्माण हुआ था मारू के द्वारा। उस महात्मा का नाम बताइए जो 84 साधुओं का मुखिया था, जिसने Chamba के राजा साहिल वर्मन को 10 पुत्रों और एक पुत्री का वरदान किया था, योगी चरपटनाथ, जो कि साहिल वर्मन के गुरु थे, इन्होंने इनको वरदान दिया था। आगे है कि बोला गया है कि जातिगिरी जो पर्यटक स्थल है किस जिले में है? तो जातिगिरी पर्यटक स्थल अभी तो हमें याद रह जाएगा कि हम Chamba पढ़ रहे हैं तो Chamba में ही होगा, लेकिन जब ओवरऑल सारे डिस्ट्रिक्ट करने के बाद भी हमें याद रहना चाहिए। तो जातिगिरी पर्यटक स्थल कहाँ पर है? Chamba में। जातिगिरी पर्यटक स्थल कहाँ है? Chamba में जातिगिरी पर्यटक स्थल है। लक्कड़ शाह ब्राह्मण की इस रियासत से संबंधित था, तो Chamba से श्री सिंह के टाइम में था ना ये लक्कड़ शाह ब्राह्मण, जिसको बेलज में मार दिया गया था, हत्या कर दी गई थी। गुड़ मांस की बुनाई किस जिले में होती है? Chamba में गुड़ मांस की बुनाई होती है। गुड़ मांस की बुनाई किस जिले में होती है? Chamba में। और जातिगिरी पर्यटक स्थल भी Chamba में है। जातिगिरी पर्यटक स्थल कहाँ है? Chamba में। गुड़ मांस की बुनाई भी Chamba में होती है। पर्वतीय ग्रामीण बैंक की शाखा किस जिले में स्थित है? Chamba में पर्वतीय ग्रामीण बैंक की शाखा स्थित है। पर्वतीय ग्रामीण बैंक की शाखा किस जिले में है?
तो चंबा में पर्वतीय ग्रामीण बैंक की शाखा है। चुराह किस ज़िले में स्थित है? चंबा में। किलाड़ किसका मुख्यालय है? पांगी का। पांगी का मुख्यालय मुख्यालय किलाड़ है, जहाँ पर फूल यात्रा हमने पढ़ा है, अगस्त में लगती है फूल यात्रा, नहीं सॉरी अक्टूबर में लगती है, अक्टूबर में, ठीक है। तो जो किलाड़ में आ, का किसका मुख्यालय? पांगी का, और पांगी के किलाड़ में ही अक्टूबर में फूल यात्रा होती है, फूल यात्रा बनाई जाती है। तो कब? अक्टूबर में पांगी के किलाड़ में। हिमाचल प्रदेश की शिवभूमि किसे कहते हैं? तो भरमौर को हिमाचल प्रदेश की शिवभूमि कहा जाता है। भरमौर को हिमाचल प्रदेश की शिवभूमि कहा जाता है। अजीत सिंह मेमोरियल इंपॉर्टेंट है, कहाँ पर है? पंचपुला डलहौजी में अजीत सिंह मेमोरियल है। इंपॉर्टेंट है कि अजीत सिंह मेमोरियल कहाँ है? पंचपुला डलहौजी में। अजीत सिंह मेमोरियल पंचपुला डलहौजी में है। अजीत सिंह मेमोरियल कहाँ है? पंचपुला डलहौजी में। पांगी, भरमौर, भटिया, तिस्सा, चुराह, सलूनी, डलहौजी राजकीय स्थित है, चंबा में स्थित है। पांगी, भरमौर, भटिया, तिस्सा, चुराहा, सलूनी, डलहौजी, राजगीर चंबा में है। 1839 में कौन सा यूरोपीय यात्री चंबा पहली बार आया था? तो विग्ने पहला यूरोपियन यात्री था जो 1839 में पहला यूरोपियन जो चंबा आया था वो है विग्ने, 1839 में आया था। 1839 इंपॉर्टेंट ईयर है, 1839 में आया था विग्ने। चंबा के किस राजा ने अपनी रानियों के सती होने पर रोक लगाई थी? उमेद सिंह ने अपनी रानी के सती होने पर रोक लगाई थी, राजा उमेद सिंह ने। इन्होंने ही रंग महल भी बनवाया था, ठीक है, चंबा में। तो उमेद सिंह ने ही रोक लगाई है। और नाडा महल भी उमेद सिंह ने बनाया था, ठीक है। फिर बोला गया है नूरपुर के किस राजा ने चंबा के राजा जनार्दन को मारा था? जगत सिंह ने जनार्दन को मारा था और उसके जो भाई हैं बिसंबर, उनको भी मार दिया था। जनार्दन के भाई को भी धिलोक के युद्ध में बिसंबर को मार दिया था और बाद में धोखे से जनार्दन को मार दिया था। चंबा का गौरीशंकर मंदिर जो है वो त्रिभुवना रेखा देवी, वैसे देखिए अभी हमने पढ़ा तो वहाँ पर युगांकर वर्मन दिया हुआ था और ये थोड़ा सा कन्फ्यूज़न रहता ही है ऐसे ऐसे फैक्ट में। तो त्रिभुवना रेखा देवी जी ने जो है गौरीशंकर मंदिर का निर्माण कराया। जैसे ऑप्शन में आएगा आप उस हिसाब से इसको टिक करेंगे। तो यहाँ पर दिया गया है कि गौरीशंकर जो मंदिर है वो त्रिभुवना रेखा देवी ने बनाया था, या फिर युगांकर वर्मन भी ऑप्शन में हो सकता है। तो भरमौर में जो नरसिंह मंदिर है वो भी त्रिभुवना रेखा देवी ने बनाया है। भरमौर का जो नरसिंह मंदिर है वो भी किसने बनाया है? त्रिभुवन रेखा देवी ने भरमौर का जो है नरसिंह मंदिर बनवाया है। चंबा के साहिल वर्मन की पत्नी जिन्होंने पानी के लिए अपने मतलब बलिदान दे दिया था वो थी नैना देवी या सुनैना देवी भी इनका नाम कहीं कहीं पर दिया गया है। 920 ईस्वी में ब्रह्मपुर की राजधानी चंबा कौन लाया? तो साहिल वर्मन ने देखो 920 ईस्वी में चंबा शहर की स्थापना की थी। उसके साथ ही उन्होंने क्या है जो चंबा की राजधानी है वो भरमौर से चंबा ले आए थे वो। चंबा के किस राजा ने के समय चूहों के मारने पर पाबंदी थी? तो मुसान वर्मन, क्योंकि इनकी रक्षा की थी चूहों ने, तो मुसान वर्मन के समय में चूहों के मारने पर क्या थी पाबंदी थी। चंबा के राजाओं की उपाधि क्या थी? वर्मन, जिसको आदित्य वर्मन ने सर्वप्रथम अपने नाम के पीछे लगाया था और गणेश वर्मन जो थे उन्होंने सिंह की उपाधि को अपने नाम के पीछे लगाया था। फिर बोला Chamba की चित्रकला में कौन सी शैली विकसित Chamba में चित्रकला की कौन सी शैली विकसित हुई है? तो बसोली शैली। तो बसोली जो शैली है वो Chamba की चित्रकला में विकसित हुई है। Chamba की में चित्रकला की बसोली जो शैली है, Chamba में चित्रकला की बसोली शैली विकसित हुई है। तो बसोली शैली जो है वो Chamba में चित्रकला की जो है विकसित हुई है। 1908 में भूरी सिंह म्यूजियम की स्थापना किसने की है? राजा भूरी सिंह ने 1908 में स्थापना की है डॉक्टर फोगल के प्रयासों से। लॉर्ड कर्जन की पत्नी सहित जो है वो Chamba में आए थे उन्नीस सौ ईस्वी में, उन्नीस सौ ईस्वी में आए थे। जो लॉर्ड कर्जन थे अपनी पत्नी के साथ उन्नीस सौ ईस्वी में उन्होंने Chamba की यात्रा की थी। लॉर्ड कर्जन और उनकी पत्नी ने उन्नीस सौ ईस्वी में Chamba की यात्रा की थी। श्याम सिंह उस वक्त राजा थे। राजा कौन थे? राजा श्याम सिंह उस वक्त राजा थे। उन्नीस सौ ईस्वी में एक सितंबर उन्नीस सौ ईस्वी को लॉर्ड कर्जन और उनकी पत्नी Chamba आए थे श्याम सिंह के समय में। Chamba के भटियात में कृषि आंदोलन हुआ है 1896 में। तो Chamba के भटियात में कृषि आंदोलन कब हुआ है? Chamba के भटियात में कृषि आंदोलन हुआ है 1896 में। बोला गया है 1896 में Chamba के भटियात में कृषि आंदोलन हुआ है। 1896 में Chamba के भटियात में कृषि आंदोलन हुआ है। 1932 में Chamba प्रजा सुरक्षा लीग का मुख्यालय स्थापित हुआ लाहौर में। 1932 की अगर हम बात करें तो 1932 में जो Chamba प्रजा सुरक्षा लीग का मुख्यालय लाहौर में स्थापित हुआ है। 1932 में Chamba प्रजा सुरक्षा लीग का मुख्यालय लाहौर में स्थापित हुआ है। तो Chamba प्रजा सुरक्षा लीग का मुख्यालय कब स्थापित हुआ है? 1932 में। 1932 में Chamba प्रजा सुरक्षा लीग का मुख्यालय 1932 में स्थापित हुआ है। और कहाँ स्थापित हुआ है Chamba प्रजा सुरक्षा लीग का मुख्यालय? लाहौर में स्थापित हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 1876 में Chamba में भू सुधारों को शुरू किया था कर्नल रीड ने। कर्नल रीड ने जो है जिसे कर्नल ब्लेयर रीड के नाम से भी जाना जाता है, तो कर्नल ब्लेयर रीड ने 1876 में Chamba में भू सुधारों को शुरू किया था। कर्नल ब्लेयर रीड ने Chamba में भू सुधारों को शुरू किया था 1876 में। तो कर्नल रीड ने Chamba में भू सुधारों को कब, भू सुधारों को कब शुरू किया है? 1876 में। 1876 में इन्होंने भू सुधारों को शुरू किया था कर्नल रीड ने 1876 में। Chamba में फल सुधार इकाई कहाँ है? राजपुरा में। Chamba में फल सुधार इकाई कहाँ है? राजपुरा में। Chamba में फल सुधार इकाई कहाँ है? राजपुरा में। Chamba में फल सुधार इकाई है। Chamba में फल सुधार इकाई कहाँ है? राजपुरा में। कालीन बुनाई केंद्र Chamba के किस स्थान पर है? डलहौजी में। कालीन जो बुनाई बुनाई केंद्र है वो कहाँ है? Chamba के डलहौजी में। कालीन बुनाई केंद्र है Chamba के डलहौजी में। कालीन बुनाई केंद्र कहाँ है? Chamba के डलहौजी में कालीन बुनाई केंद्र है। Chamba के डलहौजी में क्या है? कालीन बुनाई केंद्र है। उसके बाद बोला गया है कि Chamba में जो प्राथमिक स्कूल और डाकघर कब खोले गए? 1863 में, जब कर्नल जो ब्लेयर रीड है जैसे वो सुपरिटेंडेंट बनते हैं तो वहाँ पर प्राथमिक स्कूल और डाकघर खोले जाते हैं। 1863 में Chamba में प्राथमिक स्कूल और डाकघर खोले गए कब? 1863 में चंबा में प्राथमिक स्कूल और डाकघर खोले गए हैं। 1863 में चंबा में प्राथमिक स्कूल और डाकघर कब खोले गए? 1863 में। चंबा में श्याम सिंह अस्पताल कब बनाया गया था? तो 1891 में श्याम सिंह अस्पताल बनाया गया था। चंबा में 1891 में श्याम सिंह अस्पताल बनाया गया था। और जो 1891 में श्याम सिंह अस्पताल को बनाने के लिए 1875 में कर्नल रीड के अस्पताल को तोड़ा गया। 1875 में कर्नल रीड के अस्पताल को तोड़ा गया था। तो कर्नल रीड के अस्पताल को तोड़ा गया 1875 में और उसके स्थान पर चंबा में श्याम सिंह अस्पताल 1891 में बनाया गया। चंबा के राजा श्याम सिंह को का शिक्षक किसे नियुक्त किया गया था? जॉन हैरी को 1878 में चंबा के जो शासक हैं श्याम सिंह, उनका शिक्षक नियुक्त किया था जॉन हैरी को 1878 में। तुन्नूहट्टी स्थित है चंबा जिले में। तुन्नूहट्टी कहाँ है? चंबा जिले में। जातिगिरी पर्यटक स्थल तुन्नूहट्टी कहाँ है? चंबा में है। किस रियासत के राजा ने सर्वप्रथम हिमाचल प्रदेश में जल विद्युत का निर्माण किया था? चंबा में जो साल नदी है उस पर 1910 में भूरी सिंह के द्वारा जो है वहाँ पर जल विद्युत का निर्माण कराया गया था। हिमाचल प्रदेश में जल विद्युत का निर्माण कराया गया था। चंबा में किस रियासत के राजा ने सर्वप्रथम हिमाचल प्रदेश में जल विद्युत का निर्माण किया? 1910 में भूरी सिंह के द्वारा निर्माण किया गया था इसका साल नदी के जल से, और इससे चंबा में जो है बिजली की आपूर्ति पूरी हुई थी। भटियात किस जिले में है? चंबा में। भटियात कहाँ है? चंबा में। भटियात कहाँ है? चंबा में। उसके बाद बोला गया है कि राजा साहिल वर्मन ने भरमौर से चंबा राजधानी स्थापित करने का सुझाव किसने दिया था? तो योगी चरपटनाथ ने ये सुझाव दिया था। फिर पांगी के शिलालेख के अनुसार चंबा के किस राजा ने 1105 के दौरान लाहौल घाटी पर कब्जा किया था? जसाटा वर्मन का जो उल्लेख है वो पांगी का जो शिलालेख है, लोहटीकरी शिलालेख है जसाटा वर्मन के समय का, जो है 1105 में उसमें बताया गया है कि 1105 में जो जसाटा वर्मन है वो राजा हुए हैं लोहटीकरी शिलालेख में। लोहटीकरी शिलालेख 1114 में जो है स्थापित किया गया था, जिसमें जसाटा वर्मन का उल्लेख है कि 1105 के दौरान का शासन था। आगे देखते हैं कुछ एक और क्वेश्चंस। तो हिमाचल में किस क्षेत्र में मिंदल वासिनी देवी की मान्यता है? तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि मिंदल वासिनी देवी की मान्यता कहाँ पर है? पांगी में। मिंदल वासिनी देवी की मान्यता कहाँ पर है? हिमाचल के किस स्थान पर मिंगल वासिनी देवी की मान्यता है? पांगी में। हिमाचल के किस स्थान पर मिंगल वासिनी देवी की मान्यता है? पांगी में। चंबा रियासत की स्थापना किस समय के आसपास हुई है? तो बोला गया 550 से 600 ईस्वी के दौरान। वैसे 550 ईस्वी दिया गया है जो मारू ने स्थापना की है, तो लेकिन अगर टाइम पीरियड देखें हम लोग तो 550 ईस्वी से 600 ईस्वी तक के दौरान उस टाइम पीरियड में जो है चंबा की स्थापना की गई है। चंबा स्टेट्स पीपल फेडरेशन का गठन कब हुआ है? 1947 में चंबा स्टेट्स पीपल फेडरेशन का गठन हुआ है। 1947 में चंबा स्टेट पीपल्स फेडरेशन का गठन हुआ है 1947 में। चंबा स्टेट्स पीपल फेडरेशन का गठन कब हुआ है? 1947 में। जैसे ही देश को आज़ादी मिली है तो चंबा स्टेट पीपल्स फेडरेशन बना है ताकि इसको इंडिया में मिला दिया जाए।
1947 में चंबा स्टेट पीपल्स फेडरेशन का गठन हुआ है 1947 में चंबा स्टेट पीपल्स फेडरेशन। किस मुगल सम्राट ने 1678 के आसपास चंबा रियासत के मंदिरों को तोड़ने का आदेश दिया था? औरंगज़ेब ने आदेश दिया था और 1678 में उस वक्त राजा कौन था? चतर सिंह, जिसने इसे मानने से इनकार कर दिया था। चंबा रियासत के राजा ने किस वर्ष अपनी राजधानी, सॉरी, अपने रियासत के लगभग सारे वन पट्टे पर दे दिए थे? तो सारे वन 1864 में, ठीक है, सारे वन पट्टे पर दे दिए गए थे। कब? 1864 में निन्यानवे वर्षों की लीज के लिए 1864 में जो सारे वन है वो पट्टे पर दे दिए गए थे। और जो ये काम है ये हुआ था श्री सिंह के टाइम में। जो श्री सिंह थे उनके टाइम में ही क्या हुआ था कि जो सारे वन हैं चंबा रियासत के वो सारे वन पट्टे पर दे दिए गए थे, ठीक है, एटीन सिक्सटी फोर में श्री सिंह के टाइम में। फिर बोला गया कि चंबा के किस राजा ने 1873 ईस्वी में के आसपास अपने बेटे श्याम सिंह के हक में गद्दी छोड़ दी थी और दस्तबरार हो गए? तो गोपाल सिंह। तो गोपाल सिंह जो हैं ये श्री सिंह के भाई होते हैं, श्री सिंह के भाई होते हैं गोपाल सिंह, जो इससे पहले राजा थे। 1844 में श्री सिंह राजा बनते हैं और वो अपनी रियासत के सारे वन जो हैं वो लीज पर या पट्टे पर दे देते हैं निन्यानवे वर्षों के लिए 1864 में। 1870 में उनकी मृत्यु हो जाती है तो 1870 में गोपाल सिंह उनके जो भाई होते हैं वो राजा बनते हैं। अब गोपाल सिंह सिर्फ तीन साल के राजा रहते हैं 1870 से 1873 तक, और 1873 में वो अपने बेटे के हक में गद्दी छोड़ देते हैं। कौन? गोपाल सिंह। योगी चरपटनाथ किसके गुरु थे? तो ये साहिल वर्मन के गुरु थे। फिर बोला गया है सुभाष बाउली किस शहर कस्बे के समीप है? तो डलहौजी के समीप है। सुभाष बाउली कहाँ है? डलहौजी के समीप है। डलहौजी के समीप है सुभाष बाउली। जो सुभाष बाउली है किस शहर के करीब है? करीब है तो समीप है या फिर करीब है, वो है सुभाष बाउली डलहौजी के, डलहौजी के। मियाँ अवतार सिंह किस रियासत के वजीर थे? तो मियाँ अवतार सिंह जो वजीर थे वो चंबा के थे। तो मियाँ अवतार सिंह इंपॉर्टेंट है, चंबा के वजीर। नेक्स्ट है कि चंबा रियासत के किस वारिस ने को नर्स ने बचाया था? तो पृथ्वी सिंह थे जो बलभद्र के पुत्र होते हैं, उनको जो नर्स बाटलू होती है वो बचाकर मंडी रियासत में ले जाती है और वहाँ पर उनका मतलब पालन पोषण होता है। चंबा आने वाले प्रथम यूरोपियन कौन थे? 1839 में जो विग्ने आए थे वो चंबा आने वाले प्रथम यूरोपियन थे। नेक्स्ट बोला गया है कि चंबा के किस राजा के कार्यकाल में मृगकुला देवी की प्रतिमा उदयपुर मृगकुल में स्थापित हुई है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि चंबा के किस राजा के कार्यकाल में मृगकुला देवी की प्रतिमा उदयपुर मृगकुल में स्थापित हुई थी? तो राजा प्रताप सिंह वर्मन के कार्यकाल में। राजा प्रताप सिंह वर्मन के कार्यकाल में, जो कि अकबर का समकालीन होता है प्रताप सिंह वर्मन, उनके कार्यकाल में ही जो है मृगकुला देवी की प्रतिमा उदयपुर मृगकुल में स्थापित की गई। चंबा के प्रकाश चंद चंबा के प्रकाश चंद को किस कार्य के लिए राष्ट्रपति पुरस्कार दिया गया? तो धातु कला के लिए चंबा के प्रकाश चंद को है राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। चंबा के प्रकाश चंद को धातु कला के लिए जो है राष्ट्रपति सम्मान से सम्मानित किया गया था। चंबा के जो धातु कला के विशेषज्ञ होते हैं प्रकाश चंद, उनको राष्ट्रपति पुरस्कार दिया गया था इसके लिए, धातु कला के लिए।
मुगल सम्राट अकबर का समकालीन Chamba का राजा कौन था? तो अभी हमने बताया कि प्रताप सिंह वर्मन जो है वो मुगल सम्राट अकबर का समकालीन Chamba का राजा था, प्रताप सिंह वर्मन। सुप्रसिद्ध कमला नेहरू पार्क प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो डलहौजी में। सुप्रसिद्ध जो कमला नेहरू पार्क है वो कहाँ है? डलहौजी में। सुप्रसिद्ध कमला नेहरू पार्क कहाँ है? डलहौजी में। सुप्रसिद्ध कमला नेहरू पार्क कहाँ है? डलहौजी में कमला नेहरू पार्क है। कमला नेहरू पार्क कहाँ है? डलहौजी में कमला नेहरू पार्क है। बकलोह जो नामक सैनिक छावनी है वो भी Chamba में है। बकलोह नामक सैनिक छावनी कहाँ है? Chamba में। और कमला नेहरू पार्क कहाँ है? डलहौजी में। कमला नेहरू पार्क कहाँ है? डलहौजी में। और बकलोह नामक सैनिक छावनी, बकलोह सैनिक छावनी भी Chamba में है। Chamba राज्य रियासत के संस्थापक कौन है? मारू। वैसे खाली ये उनका नाम मारू है क्योंकि वर्मन उस वक्त यूज़ करना स्टार्ट नहीं हुआ था, वर्मन आदित्य वर्मन के टाइम से स्टार्ट हुआ था। तो यहाँ पर आप मारू जो है एग्जैक्ट आंसर बोल सकते हो, ठीक है। और ये भी याद रखना कि मारू अलग है और मेरू वर्मन अलग है, ठीक है। जो मेरू वर्मन है वो आदित्य वर्मन से भी बहुत बाद में बना है और मारू है संस्थापक। इनके नाम के साथ वैसे वर्मन यूज़ नहीं होता क्योंकि आदित्य जो है उन्होंने वर्मन का उपनाम लगाना शुरू किया था। नेक्स्ट देखते हैं कि छठी शताब्दी के मध्य के आसपास, जो छठी शताब्दी है उसके मध्य के आसपास रावी घाटी में किसने एक रियासत की स्थापना की जिसकी राजधानी ब्रह्मपुरा रखी गई। तो यहाँ पर भी मारू का नाम आना चाहिए क्योंकि छठी शताब्दी के मध्य मतलब 550 ईस्वी की बात हो रही है, तो 550 ईस्वी में जो है तो वो मारू थे जिन्होंने रावी घाटी घाटी के आसपास के क्षेत्रों में क्या है अपनी रियासत जो है उसकी स्थापना की थी, Chamba रियासत की स्थापना की थी और उसकी राजधानी भरमौर को बनाया। तो मारू है यहाँ पर, पर क्योंकि ऑप्शन में मारू है नहीं तो मेरू वर्मन इसलिए लगा दिया गया। फिर Chamba के किस राजा ने अंग्रेजों के आदेश को ठुकरा दिया था, सॉरी औरंगजेब के आदेश को ठुकरा दिया था, और जिसमें किसने बोला था कि हिंदू मंदिरों को ध्वस्त करने का आदेश दिया था। तो चतर सिंह वो राजा था जिसने 1678 में 1678 में उसने ये आदेश ठुकरा दिया था, जो मंदिर को गिराने का आदेश दिया गया था औरंगजेब के द्वारा। नेक्स्ट देते हैं अपनी पुत्री जो चंपावती के नाम पर Chamba शहर का नाम किसने रखा था? तो साहिल वर्मन ने अपनी पुत्री चंपावती के नाम पर अपने शहर का नाम क्या रखा था? Chamba रखा था, चंपावती के नाम पर। Chamba के राजा राज सिंह और कांगड़ा के राजा संसार चंद ने सन 1788 में इनके बीच में संधि पर हस्ताक्षरित हस्ताक्षर हुए थे। कहाँ पर? शाहपुर में। शाहपुर जगह पर 1788 में इनकी संधि पर हस्ताक्षर हुए थे और 1794 में शाहपुर में ही जो राज सिंह है उनकी मृत्यु हो जाती है। तो हस्ताक्षर संधि पर 1788 में हुए हैं राज सिंह और कांगड़ा के राजा संसार चंद के बीच में शाहपुर में। Chamba शहर में प्रथम जो जल विद्युत परियोजना है वो स्थापित की गई 1910 में भूरी सिंह के टाइम में और साल नदी पर यह स्थापित की गई थी।
फिर नेक्स्ट है चौरासी जो साधु समूह के नेता के रूप में साहिल वर्मन के दस पुत्र व पुत्री का जो वरदान है चरपटनाथ ने दिया था। फिर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बोला गया कि कीर और तुर्शकों को ना हिमाचल प्रदेश से खदेड़ने का श्रेय किसको जाता है? साहिल वर्मन को। साहिल वर्मन ही वो राजा थे जिन्होंने कीर और तुर्शकों को हिमाचल प्रदेश से खदेड़ दिया था। शिला पर उत्कीर्ण एक राजज्ञ के से ज्ञात होता है कि त्रिगत क्षेत्र में बौद्ध भिक्षुओं के लिए एक विहार का निर्माण कृष्ण यश द्वारा करवाया गया है। शिला पर उत्कीर्ण राजाज्ञा पाई गई है, किस स्थान पर पाई गई है? खजियार में। तो इस शिला पर जो उत्कीर्ण राजाज्ञा उससे क्या ज्ञात होता है कि त्रिगत क्षेत्र में बौद्ध भिक्षुओं के लिए एक विहार का निर्माण कराया गया था कृष्ण यश के द्वारा। त्रिगत मतलब कांगड़ा, तो त्रिगत मतलब कांगड़ा और उसके आसपास का क्षेत्र जो है वहाँ पर बोला गया कि बौद्ध भिक्षुओं के लिए विहार का निर्माण किसने कराया? कृष्ण यश ने। तो शिला पर एक उत्कीर्ण राजा आज्ञा है जिससे क्या पता चलता है कि जो त्रिगत में बौद्ध भिक्षुओं का विहार है उसका निर्माण किसने कराया? कृष्ण यश ने। लेकिन जो बेशक ये त्रिगत क्षेत्र में बोला गया है, लेकिन त्रिगत क्षेत्र में भी बौद्ध भिक्षुओं का विहार बनाया जाएगा, कृष्ण यश द्वारा बनाया गया है ये। तो ये जो राज घोषणा है ये कहाँ से मिली है? खजियार से। खजियार में ये जो है एक शिला मिली है जिस पर ये राजाज्ञा उत्कीर्ण है। फिर है चंबा के संदर्भ में निम्नलिखित में से क्या गलत है? तो हम देखते हैं, तो अगर हम देखें तो चंबा में इनमें से क्या चीज़ नहीं है? तो भूतनाथ मंदिर नहीं है चंबा में, क्योंकि ये मंडी में है। भूतनाथ मंदिर जो है वो चंबा में नहीं है, मंडी में है। भटियात किस जिले में स्थित है? चंबा में। भटियात कहाँ है? चंबा में। भटियात कहाँ है? चंबा में। और उसके बाद बोला चकली किस रियासत की प्रसिद्ध सिक्का था? चंबा का चकली जो है साहिल वर्मन के द्वारा चलाया गया था, दसवीं शताब्दी के आसपास साहिल वर्मन ने चलाया था। प्राचीन काल में चंबा रियासत का मुख्यालय कहाँ था? तो स्टार्टिंग में जो था वो ब्रह्मपुर था। रियासत चंबा के उस शासक का नाम क्या था जिसने एक नाई की बेटी के प्रेम पाश में अबाध होने के कारण वजीर के पद पर नियुक्त कर दिया, नाई को वजीर बना दिया था, ठीक है। और उन राजा का नाम था राजा उदय सिंह। तो ये नाई की बेटी के प्रेम में पड़कर इन्होंने जो नाई है उनको अपने राज्य का वजीर बना दिया था। चंबा शहर की नींव किसने रखी थी? तो साहिल वर्मन ने। चंबा शहर की बात हो रही है यहाँ पर, तो चंबा शहर की नींव साहिल वर्मन ने रखी थी 920 ईस्वी में। 680 में चंबा राज्य का शासक कौन था? तो मेरू वर्मन जो है, मनु वर्मन भी दिया गया है। मेरू वर्मन जो है ये कब शासक था? 680 में। तो यहाँ से आप देख सकते हो कि जो स्थापना है वो मारू ने किया है 550 ईस्वी के आसपास, ठीक है, 550 ईस्वी में। और जो ये मेरू वर्मन है ये बाद में राजा हुआ है 680 के आसपास, ठीक है, 680 ईस्वी में। चंबा के किस राजा ने वर्मन उपनाम धारण किया? तो आदित्य वर्मन ने जो है वर्मन उपनाम धारण किया और सिंह जो उपनाम है वो गणेश सिंह जो है, गणेश वर्मन उन्होंने धारण किया है।
कश्मीर और चंबा के मध्य उस व्यवस्था को किसने बात की जिसमें के द्वारा चंबा और कश्मीर के स्वतंत्र कर दिया गया, कश्मीर से स्वतंत्र? तो कर्नल लॉरेंस से वजीर भागा हैं जो उन्होंने बात की थी, और जिसके द्वारा जो कर्नल लॉरेंस हैं उन्होंने इस बात को मान लिया था कि जो चंबा है उसको कश्मीर से स्वतंत्र रखा जाता है और सिर्फ भद्रवाह का जो क्षेत्र है वही कश्मीर को दिया गया। चंबा स्वयं जो सेवक संघ है उसकी स्थापना कब की गई? 1936 में। चंबा सेवक संघ 1936 में इसकी स्थापना की गई है। चंबा सेवक संघ 1936, चंबा सेवक संघ 1936 में स्थापना की गई है चंबा सेवक संघ की। आगे दिया गया है लॉर्ड कर्जन जो प्रथम बार चंबा कब आए थे? तो 1900 में आए थे अपनी वाइफ के साथ श्याम सिंह के कार्यकाल में। फिर बोला गया है कि वाइसराय लॉर्ड मेयो किस वर्ष आए थे यहाँ पर? तो 1871 में गोपाल सिंह के टाइम में, जो गोपाल सिंह हुए हैं 1870 में गोपाल सिंह राजा बने थे, तो उनके टाइम में सिर्फ एक ही इंपॉर्टेंट ये घटना हुई है कि लॉर्ड मेयो जो है 1871 में चंबा आए थे प्रथम बार। चंबा के किस राजा ने ब्रह्मपुरा से राजधानी चंबा स्थानांतरित की थी? तो साहिल वर्मन ने जो है राजधानी ब्रह्मपुरा से चंबा स्थानांतरित की। देवरी कोठी और सैचुनाला जो पत्थर लेख मांगे हैं किस राजा के शासनकाल से संबंधित? तो ललित वर्मन का इन्होंने जिक्र मिलता है इसमें और उसको महाराजधिराज के नाम से लिखा गया है। जो देवरी कोठी है वो ग्यारह सौ साठ में इलेवन सिक्सटी में जो राणा नागपाल है उनके द्वारा लिखा गया। सैचुनाला जो है वो ग्यारह सौ सॉरी सत्तर में, सैचुनाला ग्यारह सौ सत्तर में लिखा गया था, बना मतलब स्थापित किया गया था रुद्रपाल के द्वारा। और इन दोनों ही जो है उसमें ललित वर्मन से संबंधित है, उनके बारे में उल्लेख है और उनको ललित वर्मन को उसमें महाराज धीराज कहा गया है। नाडा जो राजनगर नामक महल का निर्माण किसने किया है? तो ये उम्मीद सिंह ने किया है। तो नाडा जो है महल का निर्माण किया है उम्मीद सिंह ने, तो उम्मीद सिंह ने नाडा महल का निर्माण किया था राजनगर में, ठीक है। फिर है इनके पुत्र का नाम फिर राजनगर इन, इनके पुत्र के नाम पर पड़ा है, राज सिंह के नाम पर, ठीक है। अठारहवीं शताब्दी के मध्य चंबा जो रंग महल की बुनियाद किसने रखी थी? तो उम्मीद सिंह ने अठारहवीं शताब्दी के मध्य, ठीक है, इन्होंने उम्मीद सिंह ने जो है चंबा रंग महल की स्थापना की है। और हमने पढ़ा था कि जो बिलासपुर का रंग महल है वो मैंने आपको बताया था कि 1900 के आसपास, 1900 ईस्वी में किसने बनाया था? राजा विजयचंद या विजय चंद का नाम दिया गया है। फिर बोला गया चंबा राज्य का अंतिम शासक कौन था? तो लक्ष्मण सिंह जो है वो चंबा राज्य का अंतिम शासक था। फिर बोला गया है कि लोह टिकरी चुराह चंबा के पास पाया गया पत्थर लेख किस राजा से संबंधित है? जसाटा वर्मन से। जो लोह टिकरी है वो जसाटा वर्मन से रिलेटेड है। लोह टिकरी किससे रिलेटेड है? जसाटा वर्मन से। चंबा में कितनी विधानसभा की सीटें हैं? पांच सीटें हैं। विधानसभा सीटें कितनी हैं चंबा में? पांच विधानसभा सीटें हैं। चंबा में विधानसभा सीटें कितनी हैं? पांच। जनसंख्या घनत्व कितना है चंबा का? अस्सी, मतलब एटी जो है वो जनसंख्या घनत्व है। चंबा का जनसंख्या घनत्व कितना है? एटी। एटी चंबा का जनसंख्या घनत्व है। चंबा के किस राजा ने कुल्लू के राजा दत्तेश्वर पाल को एक लड़ाई में हराया था? तो हमने पढ़ा था कि मेरू वर्मन जो है उनकी जो राजा दत्तेश्वर पाल है उनसे लड़ाई हुई थी।
कुल्लू के राजा दत्तेश्वर पाल से लड़ाई हुई थी, जिसमें मेरू वर्मन ने दत्तेश्वर पाल को हरा दिया था। उसके बाद बोला गया है कि चंबा शहर में पानी की आपूर्ति के लिए किसने रानी ने बलिदान दिया था? नैना देवी ने बलिदान दिया था, साहिल वर्मन की रानी ने। फिर बोला गया कि चंबा के किस राजा ने वर्मन के स्थान पर सिंह शब्द का प्रयोग करना शुरू किया तो गणेश वर्मन राजा थे, इन्होंने वर्मन के स्थान पर जो है सिंह यूज़ करना स्टार्ट किया था। भूरी सिंह के उत्तराधिकारी कौन बना था? राम सिंह जो हैं वो भूरी सिंह के उत्तराधिकारी बने हैं। फिर चंबा के किस राजा ने प्रथम विश्व युद्ध के दौरान अंग्रेजों की सहायता की? तो भूरी सिंह ने सहायता की थी अंग्रेजों की प्रथम विश्व युद्ध में। लक्कड़ शाह ब्राह्मण जो हैं वो श्री सिंह के टाइम में हुए हैं, लक्कड़ शाह ब्राह्मण। किस वर्ष राजा भूरी सिंह गद्दी संभाली? 1904 में इन्होंने गद्दी संभाली, उससे पहले ये वजीर थे, तो 1904 में इन्होंने गद्दी संभाली है। चंबा जो जिला है उसका कुल क्षेत्रफल कितना है? Six thousand five hundred twenty eight, six five two eight वर्ग किलोमीटर, स्क्वायर किलोमीटर six five two eight इतना जो है चंबा का क्षेत्रफल है। तो ये अगर हिमाचल के क्षेत्रफल से देखें तो कितना है? Eleven point seven two percent, eleven point seven two percent, eleven point seven two percent है ये हिमाचल के क्षेत्रफल का। सिक्स फाइव टू एट इसका ओरिजिनल क्षेत्र है और हिमाचल के क्षेत्रफल का ये eleven point seven two percent है। चंबा में जो अंतिम बार सती प्रथा का पालन कब किया गया था? चरहट सिंह के टाइम में 1844 में चंबा में अंतिम बार जो है सती प्रथा का पालन किया गया था। चंबा के राजा उम्मीद सिंह की मृत्यु किस स्थान पर हुई थी? उम्मीद सिंह की मृत्यु हुई थी ज्वालामुखी स्थान पर हुई थी। इन्होंने अपनी रानी के लिए आदेश छोड़ा था कि इनकी रानी सती ना हो। फिर तिब्बतियों के आक्रमण के समय चंबा का राजा कौन था? लक्ष्मी वर्मन था, जो तिब्बतियों के आक्रमण के समय चंबा का राजा था। इसका ही फायदा उठाकर जो कुल्लू के राजा होते हैं जरेश्वर पाल, बुशहर की सहायता से वो इनसे आज़ाद हो जाते हैं। हमारे आज के टॉपिक में इतना ही है। नेक्स्ट जो हम डिस्ट्रिक्ट करेंगे वो है कुल्लू डिस्ट्रिक्ट। तब तक के लिए आप ये डिस्ट्रिक्ट अच्छे से कीजिए। नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट हम करेंगे कुल्लू।